द मर्डर ऑफ रॉजर एक्रोयड hindi में। अध्याय 21। पोयरो ने जिस खबर की योजना बनाई थी वो अगली सुबह हमारे समाचार पत्र में छप गई। मैं उसके उद्देश्य के बारे में अंधेरे में था, लेकिन कैरोलिन पर उसका जबरदस्त असर हुआ। उसने ये कहते हुए शुरू किया कि इतना तो वो शुरू से ही जानती थी और कहती आई थी। मैंने हैरानी से भवें चढ़ाई, लेकिन बहस नहीं की। फिर शायद कैरोलिन को उसकी आत्मा ने कोचा, क्योंकि उसने आगे कहा, हो सकता है मैंने लिवरपूल का जिक्र ना किया हो, लेकिन मैं जानती थी कि वो अमेरिका निकल भागने की कोशिश जरूर करेगा। बेचारा लड़का, आखिर उन्होंने उसे पकड़ ही लिया। मेरे ख्याल से ये देखना तुम्हारा फर्ज है कि उसे फांसी ना दी जाए। तुम मुझसे क्या करने की उम्मीद करती हो? मैंने पूछा। क्यों, तुम डॉक्टर हो ना? तुम बचपन से उसे जानते रहे हो। तुम जानते हो वो मानसिक रूप से बहुत मैच्योर नहीं है, तो इसलिए साफ है कि तुम्हें यही रास्ता अपनाना चाहिए। मैंने अभी उस दिन एक लेख में पढ़ा था कि ब्रॉडमूर मानसिक हॉस्पिटल में पागल बड़े खुश रहते हैं। वो तो किसी ऊंचे दर्जे के क्लब जैसा बन गया है। लेकिन कैरोलिन के शब्दों ने मुझे अचानक किसी चीज की याद करा दी। मैंने उत्सुकता से पूछा, मुझे तो पता ही नहीं था कि पोयरो का कोई भतीजा मानसिक रोगी है। अच्छा, तुम्हें नहीं पता था? उसने तो मुझे उसके बारे में सब कुछ बताया था। बेचारा लड़का, सारे परिवार के लिए बड़े दुख की बात है। अभी तक तो उन्होंने उसे घर पर ही रखा हुआ है, लेकिन अब मामला कुछ इतना बिगड़ता जा रहा है कि उन्हें लगता है उसे किसी किस्म के अस्पताल में भर्ती कराना होगा। मैंने खींचते हुए कहा, मेरा ख्याल है अब तक तुमने पोयरो के परिवार के बारे में जो कुछ भी जानने को है वो सब जान ही लिया होगा। हाँ, काफी कुछ, कैरोलिन ने इत्मीनान से कहा। लोगों के लिए ये बड़ी राहत की बात होती है कि वे किसी को अपनी सारी परेशानियों के बारे में बता सकें। हो सकता है, लेकिन अगर उन्हें खुद ये करने दिया जाए। राज की बातें जबरदस्ती उगलवाना कोई पसंद नहीं करता, मैंने कहा। कैरोलिन ने तरस खाने वाले अंदाज में मेरी तरफ देखा, फिर बोली, तुम अपने ही अंदर इतना दबे रहते हो जेम्स। बात करना तो दूर, खुद अपनी तरफ से कोई जानकारी देना पसंद नहीं करते और तुम्हें लगता है कि सब तुम्हारी तरह ही होंगे। मैं तो यही उम्मीद करूंगी कि मुझे कभी किसी से राज उगलवाने ना पड़े। जैसे उदाहरण के लिए अगर पोयरो आज दोपहर के बाद आए, जैसा कि उसने कहा था कि वो शायद आएगा, तो मैं सपने में भी उससे ये पूछने के बारे में नहीं सोचूंगी कि वो आदमी कौन था जो आज सुबह सुबह उसके घर आया था।
आज सुबह सुबह मैंने पूछा। अरे बिल्कुल सवेरे, दूध वाले के आने से भी पहले। मैं संयोग से खिड़की के बाहर देख रही थी, पर्दा हिल रहा था। कोई आदमी आया, वो एक बंद कार में आया था और उसने अपने शरीर को अच्छी तरह लपेट रखा था। मैं उसके चेहरे की एक झलक भी नहीं देख पाई, लेकिन मैं तुम्हें अपना अनुमान बताऊँगी और तुम देखना कि मैं बिल्कुल सही होंगी। क्या अनुमान है तुम्हारा? कैरोलिन ने अपनी आवाज़ रहस्यमय ढंग से धीमी कर ली। गृह मंत्रालय का विशेषज्ञ। गृह मंत्रालय का विशेषज्ञ? क्या कह रही हो? मैंने हैरानी से कहा। मेरी बात याद रखना जेम्स, तुम देखोगे कि मैं सही कह रही हूँ। मिस रसेल उस सुबह तुम्हारे यहाँ जहर वगैरह की बात करने आई थी। ज़रूर roger ackroyd को उस रात खाने में जहर दिया गया होगा। ऐसा करना कितना आसान था। उसकी इस बेहुदा बात पर मैं ज़ोर से हंस पड़ा। बकवास, उसे गर्दन में चाकू मारा गया था। इस बात को तुम भी उतनी ही अच्छी तरह जानती हो जितना मैं जानता हूँ। वो तो मौत के बाद किया गया जेम्स, ताकि झूठा सुराग बनाया जा सके। अरे मेरी अजीब बहन, मैंने उसकी बॉडी की पूरी जाँच की थी और मैं जानता हूँ मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ। वो चाकू मौत के बाद नहीं मारा गया था, वो मौत का कारण था और इस बारे में तुम भी किसी गलतफहमी में मत रहना। कैरोलिन ने अपनी ज्ञानियों वाली मुद्रा बनाए रखी। उसके इस अंदाज से मैं इतना चिढ़ गया कि मैंने आगे कहा, तुम्हारी बातों से कभी कभी मुझे ऐसा लगता है कैरोलिन कि मेरे पास डॉक्टर की डिग्री है भी या नहीं। तुम्हारे पास डॉक्टर की डिग्री तो है जेम्स, लेकिन तुम्हारे पास कल्पना बिल्कुल नहीं है। दरअसल तुम्हें इतनी ज़्यादा मिल गई है कि मेरे लिए कुछ बचा ही नहीं, मैंने सूखे लहजे में कहा। उस दोपहर जब पोयरो अपने दिए गए समय पर आया तो मुझे कैरोलिन के पैंतरे देखकर बड़ा मज़ा आया। बिना कोई सीधा सवाल पूछे उस रहस्यमय आने वाले के विषय को हर तरह से बचाते हुए मेरी बहन ने उससे बात की। पोयरो की आँखों की चमक से मैं समझ गया कि उसने कैरोलिन के उद्देश्य को भांप लिया है। वो बड़े ही सौम्य ढंग से अभेद्य बना रहा और उसने कैरोलिन की गेंदबाजी को इतनी कुशलता के साथ रोका कि वो खुद परेशान हो गई कि आगे बढ़े तो बढ़े कैसे। कुछ देर तक इस छोटे से खेल का मज़ा लेने के बाद पोयरो उठकर खड़ा हो गया और उसने मेरे सामने थोड़ा टहल कर आने का प्रस्ताव रखा। बात यह है कि मुझे अपने वज़न को थोड़ा कम करने की ज़रूरत है, डॉक्टर। क्या आप मेरे साथ चलेंगे? और फिर बाद में शायद मिस कैरोलिन हमें थोड़ी सी चाय पिलाएँगी। बड़ी खुशी से, कैरोलिन ने कहा। आपके मेहमान नहीं आएँगे?
जी, बड़ी कृपा है आपकी, पोयरो ने कहा। लेकिन नहीं, मेरे मित्र आराम कर रहे हैं। जल्द ही आपका परिचय उनसे होगा। किसी ने मुझे बताया आपके बहुत पुराने मित्र हैं। कैरोलिन ने एक आखिरी कोशिश करते हुए कहा अच्छा ऐसा? इतना कहकर पोयरो ने कंधे उचकाए और मुझसे बोला, हमें चलना चाहिए डॉक्टर। टहलते हुए हम फर्नली की दिशा में निकल गए। मुझे पहले से ही कुछ कुछ अंदाज़ा था कि ऐसा ही होगा। मैं पोयरो के तौर तरीकों को अब कुछ कुछ समझने लगा था। उसकी हर छोटी सी बेकार लगने वाली बात का कोई ना कोई संबंध पूरे मामले से ज़रूर होता था। आखिरकार उसने कहा, मेरे पास आपके लिए एक काम है दोस्त। आज रात मैं अपने घर पर एक छोटी सी मीटिंग करना चाहता हूँ। आप तो उसमें शामिल होंगे, है ना? जी ज़रूर, मैंने कहा। ठीक, मुझे घर में कुछ और लोग भी चाहिए। Mrs Ackroyd, Miss Flora, Major Blunt और मिस्टर रेमंड। मैं चाहता हूँ कि आप मेरा ये संदेशा लेकर वहाँ जाएँ और उन सबको कहें कि आज रात नौ बजे वे इस मीटिंग के लिए मेरे घर पर आ जाएँ। वैसे तो मैं ये काम खुद भी कर सकता था, लेकिन तब सब लोग सवाल करेंगे, क्यों, किस लिए, मेरा इरादा क्या है? और आप तो जानते ही हैं, मुझे अपने इन छोटे छोटे ख्यालों को समय आने से पहले समझाना एकदम नापसंद है। मैं हल्का सा मुस्कुरा दिया। आप ये काम कब कराना चाहते हैं? अगर आप चाहें तो अभी, हम उस घर के एकदम नज़दीक हैं। तो आप अंदर नहीं आएँगे? मैंने पूछा। नहीं, मैं कुछ देर यहीं घूमता हूँ। पंद्रह मिनट बाद मैं लॉज के फाटक पर आपसे मिलूँगा। मैंने सिर हिलाया और अंदर की ओर बढ़ गया। परिवार के सदस्यों में से घर पर सिर्फ़ मिसेज एक्रोइड थीं, जो चाय की चुस्कियाँ ले रही थीं। उन्होंने बड़ी उदारता से मेरा स्वागत किया। फिर आहिस्ता से कहा, बहुत आभारी हूँ मैं डॉक्टर आपकी कि आपने मिस्टर पॉयरो के साथ वो छोटा सा मामला सुलटा दिया। लेकिन ज़िंदगी एक मुसीबत के बाद दूसरी मुसीबत ले ही आती है। आपने फ्लोरा के बारे में तो सुन ही लिया होगा। फ्लोरा के बारे में क्या? मैंने सतर्क भाव से पूछा। उसकी ये नई सगाई, फ्लोरा और हेक्टर ब्लंट, कुदरती तौर पर उतना अच्छा रिश्ता तो नहीं जितना रॉल्फ पैटन के साथ रहा होता, लेकिन आखिरकार खुशी सबसे पहले देखनी चाहिए। फ्लोरा को कुछ अधिक उम्र वाले आदमी की ज़रूरत है, कोई ऐसा जो स्थिर और भरोसेमंद हो, और फिर हेक्टर सचमुच अपने ढंग से काफ़ी जाना माना आदमी है। आपने आज सुबह के अखबार में रॉल्फ की गिरफ्तारी की खबर देखी?
जी हाँ, देखी थी, मैंने कहा। भयानक है। जेफरी रेमंड तो बहुत गुस्से में था। उसने लिवरपूल फोन किया, लेकिन वहां पुलिस स्टेशन पर वे लोग उसे कुछ बता ही नहीं रहे थे, बल्कि उन्होंने तो ये कहा कि उन्होंने रॉल्फ को गिरफ्तार ही नहीं किया। रेमंड का कहना था कि यह सब गलती से हो रहा है। मैंने इसकी चर्चा नौकरों के सामने करने पर रोक लगा दी है। कितनी बुरी बात है, कितनी बेइज्जती। जरा सोचिए, अगर फ्लोरा का ब्याह सचमुच उससे हो गया होता तो हमारा क्या होता? मिसेस एक्रॉयड ने तकलीफ से अपनी आंखें बंद कर लीं। मैं इसी सोच में पड़ा था कि पॉयरो का निमंत्रण देने का मौका आखिर मुझे कब मिलेगा। इससे पहले कि मैं कुछ कह पाता, वे फिर से शुरू हो गईं। आप यहां कल आए थे ना, उस भयंकर इंस्पेक्टर रेगलान के साथ, जानवर कहीं का। उसने फ्लोरा को डराकर उससे यह कहलवा लिया कि उसने वो पैसा रॉजर के कमरे से लिया था। बात इतनी सीधी सी थी, सचमुच। वो बच्ची बस कुछ पाउंड उधार लेना चाहती थी, अपने अंकल को तंग नहीं करना चाहती थी, क्योंकि रॉजर ने इसके खिलाफ कड़े आदेश दे रखे थे। वो जानती थी कि वो अपने पैसे कहाँ रखता था और उसने जाकर ले लिए। बस इतनी सी तो बात थी। आप तो जानते ही हैं आजकल लड़कियां कैसी होती हैं, उन पर किसी भी बात का असर इतनी जल्दी हो जाता है। इंस्पेक्टर उस पर ऐसे बुरी तरह चिल्ला रहा था, बार बार चोरी चोरी का शब्द कह रहा था। बेचारी बच्ची के मन में डर पैदा हो गया और उसे ये लगने लगा कि उसने सचमुच पैसा चुराया है। लेकिन मैं एक तरह से इस सारी गलतफहमी के लिए शुक्रगुजार हुए बिना भी नहीं रह सकती। ये बात उन दोनों को एक दूसरे के करीब ले आई है। मेरा मतलब है हेक्टर और फ्लोरा को। और मैं आपको विश्वास दिलाऊं, मैं बीते दिनों में फ्लोरा के बारे में बहुत चिंतित रही हूं। एक बार तो मुझे ऐसा भी लगने लगा था कि उसके और रेमंड के बीच किसी किस्म का समझौता होने वाला था। जरा सोचिए, एक प्राइवेट सेक्रेटरी जिसके पास अपने कोई साधन भी नहीं है। ये तो आपके लिए बहुत बड़ा आघात होता, मैंने कहा। बहरहाल एक मिनट के लिए पहले मेरी बात सुन लीजिए। मेरे पास आपके लिए मिस्टर hercule पोयरो का एक संदेश है। मेरे लिए? मिसेस एक्रॉयड बुरी तरह चौंक गईं। मैंने जल्दी से उन्हें तसल्ली दी और समझाया कि पोयरो क्या चाहता था। उन्होंने कुछ संदेह भरे स्वर में कहा, अगर मिस्टर पोयरो ऐसा कह रहे हैं तो हमको आना ही चाहिए। लेकिन ये सब है किस लिए? मैं पहले से जानना चाहती हूं। मैंने उस औरत को आश्वस्त किया कि मैं भी सचमुच उतना ही जानता था जितना वे। उन्होंने कुछ बेमन से कहा, ठीक है, मैं औरों से भी कह दूंगी, नौ बजे हम सब वहां पहुंच जाएंगे। मैंने जल्दी से उनसे विदा ली और पहले से तयशुदा जगह पर पोयरो से जा मिला। मैंने कहा, मुझे पंद्रह मिनट से ज्यादा लग गए। वो औरत एक बार बोलना शुरू करती है तो बकबक करती ही जाती है, चुप होने का नाम ही नहीं लेती। कोई बात नहीं दोस्त, मैं तो यहां आराम से घूम रहा था, ये बाग इतना खूबसूरत है।
उसके बाद हम घर की तरफ चल दिए। जब हम घर पहुंचे तो कैरोलिन ने दरवाज़ा खोला। उसने अपने होठों पर उंगली रखी। उसके चेहरे पर उत्तेजना का भाव था। उसने धीमे स्वर में कहा, फर्नली में काम करने वाली वो लड़की उर्सुला बॉन यहां आई हुई है। मैंने उसे खाने के कमरे में बैठाया है। बेचारी का बुरा हाल है। कह रही है उसे फौरन मिस्टर पॉयरो से मिलना है। मैं जो कर सकती थी कर चुकी हूं। उसे एक कप गर्म चाय भी दे दी है। ऐसी हालत में उसे देखकर किसी का भी दिल मसोसने लग सकता है। हम अंदर दाखिल हुए और हमने देखा उर्सुला बॉन मेज के पास बैठी हुई थी। उसकी बाहें उसके सामने फैली हुई थीं और उसकी आंखें रोने से बुरी तरह लाल थीं। मैंने धीरे से कहा, उर्सुला बॉन। लेकिन पॉयरो मेरे साथ से होकर आगे बढ़ा और बोला, नहीं, ये पूरी तरह ठीक नहीं है। मेरे ख्याल से ये उर्सुला बॉन्ड नहीं है, ये उर्सुला पैटन है, मिसेस उर्सुला रॉल्फ पैटन। अध्याय 22। कुछ पल के लिए वो लड़की चुपचाप पॉयरो को देखती रही। फिर संयम खोकर उसने एक बार सिर ऊपर नीचे हिलाया और सुबकियों में फूट पड़ी। कैरोलिन मेरे पास से आगे बढ़ी और अपनी बाह से युवती को घेर कर उसने उसके कंधे को थपथपाया। बस बस बच्ची, सब ठीक हो जाएगा, तुम देखना सब कुछ ठीक हो जाएगा, उसने तसल्ली देते हुए कहा। उत्सुकता और अफवाहबाजी के नीचे कैरोलिन में ढेर सा दया भाव भी है। जल्दी ही उर्सुला सीधी होकर बैठ गई और उसने अपनी आंखें पोंछी। फिर उसने कहा, ये मेरी बहुत ही कमजोर और बेवकूफ़ी भरी हरकत थी। नहीं नहीं बच्ची, हम सभी पिछले हफ्ते भर के तनाव को समझ सकते हैं, पॉयरो ने दया भरे स्वर में कहा। ये सब बहुत तकलीफ दे रहा होगा, मैंने कहा। और फिर ये पता चलना कि आपको मालूम था। आपको कैसे पता चला? क्या रॉल्फ ने आपको बताया? उर्सुला ने पूछा। पॉयरो ने सिर हिलाकर इनकार कर दिया। पता है आज रात मुझे आपके पास क्या चीज लेकर आई है? ये। इतना कहकर उर्सुला ने अखबार का एक मुड़ा हुआ टुकड़ा आगे बढ़ाया और मैं उस खबर को पहचान गया जो पॉयरो ने उसमें छपवाई थी। इसमें कहा गया है कि रॉल्फ को गिरफ्तार कर लिया गया है, इसलिए अब हर चीज बेकार है। अब मुझे छिपाने की कोई जरूरत नहीं। अखबार में छपी खबरें हमेशा सच्ची नहीं होती, पॉयरो ने कहा और थोड़ा शर्मिंदा होने का भाव दिखाया। तो भी मेरा ख्याल है कि बेहतर यही होगा कि तुम सब कुछ बताकर अपने दिल का बोझ हल्का कर लो। आखिर हम सबको जिसकी जरूरत है वो है सच्चाई। लड़की उसकी तरफ संदेह से देखते हुए हिचकिचाई। पॉयरो ने नरमी से कहा, तुम मुझ पर विश्वास नहीं करती तो भी तुम यहां मुझे ढूंढती हुई आई। ऐसा क्यों?
लड़की ने बड़ी धीमी आवाज में कहा, क्योंकि मुझे विश्वास नहीं है कि रॉल्फ ने खून किया है और मैं सोचती हूँ कि आप होशियार हैं और सच को खोज निकालेंगे। पॉयरो ने अपने सिर को ऊपर नीचे हिलाया और कहा, बहुत अच्छी बात है ये। सुनो, मैं सचमुच ये मानता हूँ कि तुम्हारा ये पति निर्दोष है, लेकिन मामला पूरी तरह गड़बड़ है। अगर मुझे उसको बचाना है तो मुझे सारी बात पता होनी चाहिए, भले ही तुम्हें ऐसा लगता हो कि इससे उसके खिलाफ मामला और बिगड़ जाएगा। आप कितनी अच्छी तरह समझाते हैं, उर्सुला ने कहा। तो तुम मुझे पूरी कहानी बताओगी, है ना, एकदम शुरू से, पॉयरो ने कहा। पॉयरो द्वारा प्रोत्साहित किए जाने पर उर्सुला ने अपनी कहानी सुनाई, जो मैं यहाँ अपने शब्दों में दोबारा पेश कर रहा हूँ। ऐसा लगता है कि उर्सुला बॉर्न सात लोगों के परिवार से आई थी। गरीब आयरिश भद्र लोग। अपने पिता की मौत होने पर ज्यादातर लड़कियों को अपना खर्च अपने आप चलाने के लिए दुनिया में भेज दिया गया। उर्सुला की बड़ी बहन कैप्टन फॉलियर से ब्याही थी। वो वही थी जिससे मैं उस इतवार को मिला था और उसकी शर्मिंदगी की वजह अब मेरे सामने साफ थी। अपना खर्चा खुद कमाने के लिए उर्सुला ने परिचारिका की नौकरी करना पसंद किया। उसने इसके लिए अपनी बहन से सिफारिश करवाई। वो अपने काम में सफल थी, चुस्त, कुशल और मेहनती। फिर उसकी मुलाकात रॉल्फ पैटन से हुई। दोनों के बीच प्रेम संबंध शुरू हुआ और दोनों ने गुपचुप तरीके से शादी कर ली। रॉल्फ ने उसकी इच्छा के विरुद्ध उसे इसके लिए मनाया था। उसने बता दिया था कि उसके सौतेले पिता किसी गरीब लड़की से उसकी शादी के बारे में सुनेंगे भी नहीं, इसलिए बेहतर है कि चुपके से शादी कर ली जाए और बाद में कोई अच्छा मौका आने पर उन्हें ये बात बता दी जाए। और इस तरह वो कदम उठा लिया गया और उर्सुला बॉर्न उर्सुला पैटन बन गई। रॉल्फ ने उसे कहा था कि जब वो अपने कर्ज चुका लेगा, कोई नौकरी ढूंढ लेगा और जब उसका भरण पोषण करने लायक होकर अपने सौतेले पिता से आजाद हो जाएगा, तब वे मिस्टर एक्रॉयड को ये खबर बता देंगे। लेकिन रॉल्फ पैटन जैसे लोगों के लिए नई जिंदगी शुरू करने की बात करना तो आसान होता है, उसे असलियत का जामा पहनाना बेहद मुश्किल। उसे उम्मीद थी कि उसके सौतेले पिता उसके कर्जों को चुकाने के लिए राजी हो जाएंगे और उसे उसके पैरों पर खड़ा होने में मदद करेंगे। लेकिन रॉल्फ के उधार की रकम का पता लगने पर रॉजर एक्रॉयड को गुस्सा आ गया और उसने कुछ भी करने से इनकार कर दिया। कुछ महीने बीत गए और रॉल्फ को एक बार फिर फर्नली बुलाया गया। रॉजर एक्रॉयड ने उससे सीधी बात की। उसकी हार्दिक इच्छा थी कि रॉल्फ फ्लोरा से शादी कर ले और यही बात उन्होंने उसके सामने रखी। और यहीं पर रॉल्फ पैटन के अंदर की कमजोरी बाहर निकल कर आई।
हमेशा की तरह उसने आसान हल वाला रास्ता चुना। जहाँ तक मैं समझ पाया, ना तो फ्लोरा ने और ना ही रॉल्फ ने प्रेम का कोई दिखावा किया। दोनों की तरफ़ से ये एक कारोबारी समझौता था। रॉजर एक्रॉयड ने अपनी इच्छा बताई और इन दोनों ने उसे स्वीकार कर लिया। फ्लोरा ने आज़ादी, पैसे और एक ज़्यादा बड़ी दुनिया की संभावना को चुन लिया। रॉल्फ एक दूसरा ही खेल खेल रहा था। वो आर्थिक रूप से बड़ी समस्या से घिरा था। उसने इस मौके को थाम लिया। इससे उसके कर्ज चुकता हो जाते। वो फिर से एक नया अध्याय शुरू कर सकता। उसके स्वभाव में भविष्य की चिंता करना नहीं था, लेकिन मेरा अनुमान है कि उसने सही वक्त आने पर फ्लोरा के साथ अपनी सगाई को तोड़ने की संभावना रखी होगी। फ्लोरा और उसने मिलकर ये शर्त रखी थी कि सगाई की बात को अभी गुपचुप रखा जाए। वो उर्सुला से ये बात छिपाना चाहता था, क्योंकि उसे ये लगता था कि उर्सुला का स्वभाव ताकतवर और मज़बूत था और वो धोखाधड़ी से नफरत करती थी। फिर आया वो महत्वपूर्ण मोड़, जब रॉजर एक्रॉयड ने सगाई की घोषणा करने का फैसला किया। उसने अपने इरादे को रॉल्फ पर ज़ाहिर नहीं किया, सिर्फ़ फ्लोरा से बात की। और फ्लोरा ने कोई ऐतराज नहीं किया, क्योंकि उसे इस मामले में ज़्यादा रुचि नहीं थी। उर्सुला के लिए ये खबर किसी भूचाल की तरह आई। उसके बुलावे पर रॉल्फ जल्दी जल्दी शहर से आया। वे जंगल में मिले, जहाँ उनकी बातचीत का एक हिस्सा मेरी बहन ने सुना था। रॉल्फ ने उससे कुछ समय तक और खामोश रहने की विनती की, लेकिन उर्सुला अपनी बात पर दृढ़ थी कि छिपने छिपाने के इस खेल को अब खत्म किया जाना चाहिए। वो मिस्टर एक्रॉयड को सच्ची बात बिना देरी किए बताने वाली थी। पति पत्नी आपस में झगड़ा करके अलग हुए। उर्सुला ने अपने निश्चय पर अटल रहते हुए उसी दोपहर को रॉजर एक्रॉयड से बात की और उसे सब कुछ बता दिया। ये बातचीत काफ़ी गर्मा गर्म थी। ये और भी तूफानी रही होती अगर एक्रॉयड अपनी ही परेशानियों से ना घिरा होता। तब भी मुलाकात खासी बुरी रही। एक्रॉयड उन लोगों में से नहीं था जो अपने साथ किए गए धोखे को माफ़ कर दें। उसका गुस्सा तो रॉल्फ पर था, लेकिन उसका एक हिस्सा उर्सुला को भी चखना पड़ा, क्योंकि वो उसे ऐसी लड़की मानकर चल रहा था जिसने एक अमीर आदमी के बेटे को जानबूझकर फांसने की कोशिश की थी। दोनों तरफ़ से काफ़ी कहा सुनी हुई। उसी शाम उर्सुला ने तय करके रॉल्फ से समर हाउस में मुलाकात की और इसके लिए वो बगल के दरवाजे से बाहर आई। रॉल्फ ने उर्सुला पर आरोप लगाया कि उसने गलत समय पर अपनी बात कहकर उसके भविष्य को नष्ट कर दिया था। उर्सुला ने रॉल्फ पर धोखा देने का आरोप लगाया। अंत में वे अलग हुए। आधे घंटे से कुछ ऊपर हुआ होगा कि रॉजर एक्रॉयड की मौत का पता चला। उस रात से उर्सुला ने रॉल्फ को न देखा था, न उससे कोई बात की थी। जैसे जैसे कहानी खुलती गई, मुझे और भी एहसास होने लगा कि घटनाओं का ये सिलसिला कितना घातक था। ज़िंदा रहने पर एक्रॉयड ने यकीनन अपनी वसीयत को बदल दिया होता। मैं उसे इतनी अच्छी तरह जानता था कि ऐसा करना उसका पहला ख्याल होता। उसकी मौत रॉल्फ और उर्सुला पैटन के लिए बड़े मौके पर आई।
कोई हैरानी की बात नहीं कि उस लड़की ने अपनी जबान पर काबू रखा और अपनी भूमिका को इतने संयत ढंग से निभाया। जब उर्सुला ने अपनी पूरी कहानी बयान कर ली तो पॉयरो ने गंभीरता से उससे पूछा, मिस उर्सुला, मुझे आपसे एक सवाल पूछना है और आपको इसका जवाब सच सच देना है, क्योंकि अब हो सकता है इसी पर सारी चीजें आ टिकें। समर हाउस में जब तुम कैप्टन पैटन को छोड़कर आई तो उस समय क्या टाइम हुआ था? मुझे आराम से सोचकर बताओ और सही सही जवाब दो। लड़की ने एक कड़वी हंसी के साथ कहा, आपको क्या लगता है मैंने अपने दिमाग में अब तक इस बात को बार बार उल्टा पलटा नहीं है? उस वक्त जब मैं रॉल्फ से मिलने गई थी तो बस साढ़े नौ बजे थे। मेजर ब्लंट टेरेस पर चहलकदमी कर रहे थे, इसलिए उनसे बचने के लिए मुझे झाड़ियों की तरफ से घूमकर जाना पड़ा। दस बजने में करीब सत्ताईस मिनट बाकी होंगे जब मैं समर हाउस पहुंची। रॉल्फ मेरा इंतजार कर रहा था। मैं उसके साथ दस मिनट रही, इससे ज्यादा नहीं, क्योंकि जब मैं घर के अंदर पहुंची उस वक्त पौने दस बजे थे। अब मैंने उसके उस दिन वाले प्रश्न की जिद की अहमियत समझी। अगर एक्रॉयड की हत्या का समय पौने दस से पहले का साबित हो सकता था, तभी रॉल्फ पैटन के लिए छूट थी, वरना नहीं। उस विचार की झलक मुझे पॉयरो के अगले सवाल में मिली। समर हाउस से पहले कौन गया? जी मैं। रॉल्फ को वहीं पर छोड़कर? जी हां। क्या आप सोचते हैं कि, देखिए मिस, ये महत्वपूर्ण नहीं है कि मैं क्या सोचता हूं। जब तुम घर के अंदर पहुंची तब तुमने क्या किया? मैं ऊपर अपने कमरे में चली गई। और वहां कब तक रही? लगभग दस बजे तक। क्या कोई है जो ये साबित कर सके? साबित? आपका मतलब है कि मैं अपने कमरे में थी, यहां नहीं। लेकिन ओ, अब समझी, उन्हें यह लग सकता है कि वो मैं थी जो खिड़की के अंदर आकर कुर्सी पर बैठे मिस्टर एक्रॉयड को मार गई। कैरोलिन बीच में ही तमतमाकर बोली, किसी बेवकूफ के अलावा और कोई ऐसी बात नहीं सोचेगा। लड़की ने अपना चेहरा हाथों में छिपा लिया। ये तो बहुत ही डराने वाला है, बहुत ही भयानक, वो बुदबुदा रही थी। कैरोलिन ने दोस्ताना ढंग से उसके कंधे को पकड़कर हिलाया। चिंता मत करो, मिस्टर पोयरो सचमुच ऐसा नहीं समझते। रही बात तुम्हारे उस पति की, तो मैं उसे बहुत अहमियत नहीं देती, और ये बात मैं तुम्हें साफ साफ बता रही हूं। बताओ तो, खुद तो भाग गया और तुम्हें मुसीबतें झेलने के लिए छोड़ गया। लेकिन उर्सुला ने जोर जोर से सिर हिलाया। नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं था। रॉल्फ अपनी वजह से कभी भागने वाला नहीं था। अब मुझे समझ आ रहा है, अगर उसने अपने सौतेले पिता के खून के बारे में सुना होगा तो हो सकता है उसने खुद ये सोच लिया हो कि ये काम मैंने किया है। वो ऐसी कोई बात नहीं सोचेगा, कैरोलिन ने कहा।
मैंने उस रात उसके साथ इतना बुरा बर्ताव किया, इतना कठोर और कड़वा। वो जो कहने की कोशिश कर रहा था, उसे मैं सुनने को तैयार ही नहीं थी। मैं ये विश्वास ही नहीं कर रही थी कि उसे सचमुच मेरी परवाह थी। मैं बस वहाँ खड़ी खड़ी उसे डांटती रही, उसे चोट पहुँचाने की पूरी कोशिश करते हुए। जब हत्या के बारे में पता चला और वो सामने नहीं आया तो मैं बुरी तरह परेशान हो गई। पल भर के लिए मेरे मन में ख्याल आया कि कहीं उसने तो ऐसा नहीं किया, लेकिन फिर मुझे एहसास हो गया कि वो ऐसा नहीं कर सकता था, कभी नहीं कर सकता था। मेरी इच्छा थी कि वो खुलकर सामने आए और साफ साफ कह दे कि उसका इस बात में कोई हाथ नहीं है। मैं जानती थी कि वो डॉक्टर शेपर्ड को पसंद करता था और मैंने सोचा कि शायद उन्हें पता हो वो कहाँ छुपा था। इसीलिए मैंने उस दिन आपसे वो सब कहा था, डॉक्टर। मैंने सोचा कि अगर आपको मालूम हो कि वो कहाँ है तो आप उस तक मेरा संदेश पहुँचा देंगे। मैं? मैंने आश्चर्य से कहा। कैरोलिन ने तीखे स्वर में पूछा, जेम्स को भला कैसे पता हो सकता था कि रॉल्फ कहाँ पर है? उर्सुला ने स्वीकार किया, इसकी संभावना बहुत कम थी, मैं जानती हूँ, लेकिन रॉल्फ अक्सर डॉक्टर शेपर्ड के बारे में बात करता था और मैं जानती थी कि वो किंग्स एबट में इनको ही अपना सबसे अच्छा दोस्त मानता था। देखो बच्ची, मुझे इसकी रत्ती भर भी जानकारी नहीं है कि रॉल्फ पैटन इस समय कहाँ है, मैंने कहा। लेकिन अखबार में तो लिखा है कि वो पकड़ा गया, उर्सुला ने अखबार की कतरन को आगे बढ़ाते हुए कहा। अच्छा वो, पॉयरो ने थोड़ा शर्मिंदा होते हुए कहा, मामूली सी बात है मिस, मुझे एक मिनट के लिए भी ये विश्वास नहीं है कि रॉल्फ पैटन वाकई गिरफ्तार हुआ है। मैं तुमसे एक बात जानना चाहूंगा, उस रात कैप्टन पैटन ने जूते पहने थे या बूट? उर्सुला ने अपना सिर हिला दिया। मुझे याद नहीं है। कोई बात नहीं, वो बड़े प्यार से उसे देखते हुए मुस्कुराकर बोला, तुम अपनी ही परेशानियों में इतना घिरी थी कि तुम्हारा इस तरफ ध्यान जाता भी कैसे। अब मैं तुमसे और कोई सवाल नहीं पूछूंगा। तुम भी खुद को और परेशान मत करो, हिम्मत रखो और अपना विश्वास hercule पोयरो में बनाए रखो। अध्याय तेईस। कैरोलिन ने उठते हुए कहा, ये बच्ची अब कुछ देर लेटने के लिए ऊपर जा रही है। तुम चिंता मत करो बच्ची, मिस्टर पॉयरो जो भी तुम्हारे लिए कर सकते हैं वो करेंगे। ये बात अच्छी तरह समझ लो। शायद मुझे फर्नली लौट जाना चाहिए, उर्सुला ने अनिश्चय से कहा, लेकिन कैरोलिन ने उसके ऐतराजों को सख्ती से दबा दिया। बेकार की बात, तुम फिलहाल मेरे हाथों में हो। अभी के लिए तो तुम किसी भी हाल में यहीं रहोगी। क्यों मिस्टर पॉयरो? पॉयरो ने रजामंदी जाहिर की। यही सबसे अच्छी बात होगी। और मैं ये भी चाहूंगा मिस बॉन्ड कि आज शाम की हमारी मीटिंग में आप भी शामिल हों, नौ बजे मेरे घर पर। आपका वहां रहना बहुत जरूरी है।
कैरोलिन और उर्सुला कमरे से बाहर चली गईं। उनके जाने के बाद दरवाज़ा बंद हो गया और पॉयरो कुर्सी पर बैठ गया। उसने कहा, सब कुछ ठीक ठाक ही है, चीज़ें अपने आप सही खांचे में बैठती जा रही हैं, लेकिन रॉल्फ पैटन के खिलाफ तो और भी अंधेरी और काली होती जा रही हैं। पॉयरो ने सिर ऊपर नीचे हिलाया। हाँ, ये तो है, लेकिन इसकी तो उम्मीद ही थी, क्यों है ना? मैंने उसकी इस बात से थोड़ा चकरा कर उसकी ओर देखा। वो कुर्सी में पीछे की तरफ़ टिका हुआ था। आधी आँखें बंद किए उसकी उंगलियों के पोर एक दूसरे को छू रहे थे। अचानक उसने सांस छोड़ी और सिर को हिलाया। क्या हुआ? मैंने पूछा। ऐसे मौकों पर मुझे अपने दोस्त हेस्टिंग्स की बहुत याद आती है। ये वही दोस्त है जिसके बारे में मैंने आपसे बात की थी, वो जो अब अर्जेंटीना में रहता है। हमेशा जब मेरे पास कोई बड़ा केस होता था, वो मेरे साथ साथ रहता था और हमेशा मेरी मदद करता था। उसमें एक हुनर था, बिना गौर किए, बिना सोचे समझे, अनजाने में ही सच पर पहुँच जाने का। कई बार वो कुछ बेवकूफ़ी भरी बात कहता था और उसी से सच मेरे सामने उजागर हो जाता था। और इसके अलावा दिलचस्प मामलों के लिखित रिकॉर्ड रखने की भी उसकी आदत थी। मैं हल्के से शर्मिंदा भाव से खांसा। जहाँ तक लिखित रिकॉर्ड का सवाल है, उसकी आदत तो मुझे भी है। पॉयरो अपनी कुर्सी पर सीधा होकर बैठ गया। उसकी आँखें चमकने लगीं। हाँ हाँ कहिए, क्या कह रहे थे आप? उसने कहा। सच तो यह है मिस्टर पॉयरो कि मैंने कैप्टन हेस्टिंग्स के कुछ वृत्तांत पढ़े हैं और मैंने सोचा क्यों ना मैं भी इसी तरह की किसी चीज़ पर हाथ आजमाऊं। ये मेरे लिए एक बड़ा ही अनोखा मौका था। मैं पहली बार इस तरह की किसी चीज़ में शामिल हुआ हूँ। पॉयरो उछलकर अपनी कुर्सी से उठा। ये तो शानदार है। जैसे जैसे ये केस आगे बढ़ा है, क्या आपने वो सब कुछ लिख रखा है? मैंने हाँ में सिर हिलाया। लाजवाब, मुझे दिखाइए अभी इसी वक्त। मैं ऐसी अचानक मांग के लिए तैयार नहीं था। मैंने कुछ ब्यौरों को याद करने के लिए दिमाग पर ज़ोर डाला। मुझे उम्मीद है आप बुरा नहीं मानेंगे, मैंने थोड़ा हकलाते हुए कहा। हो सकता है मैं कहीं पर कुछ निजी किस्म की टिप्पणियाँ भी कर बैठा हूँ, कहीं कहीं पर। अरे, मैं अच्छी तरह समझता हूँ, आपने मुझे हास्यास्पद बताया होगा, या शायद जोकर। मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हेस्टिंग्स भी कभी नम्रता से काम नहीं लेता था। मेरा दिमाग इन छोटी छोटी बातों से बहुत ऊपर है। अब भी थोड़े संदेह से घिरा हुआ मैं अपनी मेज की दराज के पास गया और मैंने उसमें से एक कागजों के अंबार को निकालकर उसे थमा दिया। भविष्य में इसे प्रकाशित करने के ख्याल से मैंने इस रिकॉर्ड को अलग अलग अध्यायों में बांट दिया था और पिछली रात मिस रसेल के आने और उससे हुई बातचीत के ब्यौरों तक सब कुछ उसमें लिखा हुआ था। पॉयरो के पास बीस अध्याय थे।
उसे वो कागज़ थमाकर मैं एक मरीज को देखने के लिए चला गया। जब मैं लौटा तब तक आठ बज चुके थे और मुझे पता चला कि मेरे लिए गर्म खाना रखा हुआ था। पॉयरो और मेरी बहन ने साढ़े सात बजे खाना खा लिया था और उसके बाद पॉयरो बची सामग्री को पढ़ने के लिए मेरी वर्कशॉप में चला गया था। मुझे देखकर कैरोलिन ने कहा, मुझे उम्मीद है जेम्स कि तुमने उसमें मेरे बारे में जो लिखा है उसमें सावधानी से काम लिया होगा। मैं उसे मुंह बाए देखता रहा। मैंने बिल्कुल सावधानी से काम नहीं लिया था। कैरोलिन ने जैसे मेरे चेहरे के भावों को पढ़ लिया, फिर बोली, ऐसा नहीं है कि इससे कोई ज्यादा फर्क पड़ता है। मिस्टर पॉयरो समझ लेंगे कि उन्हें क्या सोचना है। वे मुझे तुमसे ज्यादा अच्छी तरह जानते हैं। मैं वर्कशॉप में गया। पॉयरो एक खिड़की के पास बैठा था। कागज उसके पास रखी एक कुर्सी पर सलीके से लगे हुए रखे थे। उसने अपना हाथ उन पर रखते हुए बात शुरू की। मैं आपकी विनम्रता के लिए आपको बधाई देता हूं और अपने बारे में बहुत कम बोलने की आपकी विशेषता के लिए भी। हेस्टिंग्स ऐसे नहीं लिखता था। उसके हर पन्ने पर कई कई बार मैं लिखा हुआ मिलता था। वो क्या सोचता था, उसने क्या किया, हर चीज के बारे में उसके क्या विचार थे। लेकिन आपने अपने आप को सिर्फ बैकग्राउंड में रखा है। सिर्फ एक या दो बार आपका व्यक्तित्व बीच में हस्तक्षेप करता है, कहा जाए कि घरेलू जिंदगी वाले हिस्सों में। उसकी आंखों की चमक के सामने मैं थोड़ा शर्मा गया। मैंने हल्की सी घबराहट के साथ पूछा, वैसे मैंने जो भी लिखा है उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? पॉयरो ने हमदर्दी के साथ कहा, बहुत ही बारीक और सच्चा विवरण है। आपने सारे तथ्य बिल्कुल सच सच और सही तरह से लिखे हैं। हालांकि आपने उन घटनाओं में अपने हिस्से के बारे में बड़े संकोच से काम लिया है। और इससे आपको कोई मदद मिली? हाँ, मैं कह सकता हूं कि इसने मेरी बड़ी सहायता की है। तो आइए मेरे घर चलें और वहां पर इस छोटे से शो के लिए स्टेज तैयार करें। कैरोलिन हॉल में थी। उसे पूरी उम्मीद थी कि उसे भी शायद हमारे साथ चलने के लिए न्योता दिया जाएगा। पॉयरो ने उसकी मंशा को भांपते हुए उससे कहा, मेरी बहुत इच्छा थी कि आप भी वहां होती मिस कैरोलिन, लेकिन ये समझदारी की बात नहीं होगी। ये सारे लोग जो आज रात आ रहे हैं शक के घेरे में हैं। उनमें से मैं उसे ढूंढ निकालूंगा जिसने मिस्टर एक्रोइड का खून किया है। आपको सचमुच ऐसा विश्वास है? मैंने अविश्वास के साथ कहा। मैं देख रहा हूं कि आपको नहीं है, पॉयरो ने सूखे अंदाज में कहा। अब भी आप hercule पॉयरो की सही कीमत समझ नहीं पा रहे हैं।
ठीक उसी समय उर्सुला सीढ़ियाँ उतरकर नीचे आ गई। तुम तैयार हो बच्ची? पॉयरो ने पूछा। अच्छी बात है, हम साथ साथ मेरे घर चलेंगे। Good evening miss Caroline. Caroline को वहीं छोड़कर हम आगे बढ़ गए और कैरोलिन पीछे से हमें उस बच्चे की तरह लालसा से देखती रह गई जिसके हाथ से कौआ टॉफी छीनकर भाग गया हो। पॉयरो के घर पर बैठक को पूरी तरह तैयार कर दिया गया। मेज पर कई तरह के पेय और गिलास सजा दिए गए। एक प्लेट में बिस्किट रखे गए। दूसरे कमरे से कई कुर्सियाँ भी लाकर वहाँ रख दी गईं। पॉयरो आगे पीछे घूमकर चीजों को ठीक कर रहा था। कभी किसी कुर्सी को इधर खींचता, कभी किसी लैंप को वहाँ खींचता, कभी झुककर फर्श पर बिछे पायदान को ठीक करता। वो खास तौर पर रोशनी को लेकर परेशान था। लैंप ऐसे रखे गए थे कि कमरे का वो हिस्सा जहाँ कुर्सियाँ सजी थीं वो साफ रोशनी में रहे और दूसरा हिस्सा जहाँ पॉयरो खुद बैठने वाला था वो मध्यम रोशनी में रहे। उर्सुला और मैं उसे देखते रहे। जल्दी ही घंटी की आवाज सुनाई दी। वे आ गए हैं, पॉयरो ने कहा। बढ़िया है, सब कुछ तैयार है। दरवाजा खुला और फर्नली से आने वाले लोग एक एक करके अंदर आए। पॉयरो ने आगे बढ़कर मिसेस एक्रॉयड और फ्लोरा का स्वागत किया। उनके पीछे मेजर ब्लंट और मिस्टर रेमंड थे। सेक्रेटरी हमेशा की तरह जिंदा दिल था। उसने हँसते हुए कहा, अब की बार कौन सा नायाब ख्याल आपके दिमाग में है? विज्ञान का कोई करिश्मा, कोई नई मशीन? क्या हमें कलाई पर ऐसे पट्टे बांधने होंगे जिनमें दिल की दोषी धड़कनें रिकॉर्ड हो जाएँगी? ऐसा एक आविष्कार हुआ है ना? हाँ, मैंने उसके बारे में पढ़ा है, पॉयरो ने स्वीकार किया। लेकिन मैं पुराने ख्यालों का हूँ, मैं पुराने तरीके इस्तेमाल करता हूँ। मैं तो बस दिमाग की छोटी कोशिकाओं से ही काम लेता हूँ। आइए अब हम अपना काम शुरू करते हैं। उसने उर्सुला का हाथ पकड़ा और उसे खींचकर आगे ले आया। फिर बड़े ही नाटकीय अंदाज में बोला, ये मिसेज रॉल्फ पैटन है। पिछले महीने यानी मार्च में कैप्टन रॉल्फ पैटन से इनकी शादी हुई है। मिसेस एक्रॉयड के मुँह से अचानक एक चीख निकल गई। रॉल्फ? शादी? मार्च में? ये कितनी बेतुकी बात है, ये कैसे हो सकता है? उन्होंने इस तरह उर्सुला को देखा जैसे पहले कभी नहीं देखा था। बॉन्ड से शादी? सचमुच? मिस्टर पॉयरो, मैं आप पर बिल्कुल यकीन नहीं करती। उर्सुला का चेहरा लाल हो गया और वो कुछ कहने लगी, लेकिन फ्लोरा ने उसे यह मौका नहीं दिया। जल्दी से उसके पास जाकर उसने उर्सुला की बाह में अपनी बाह डाल दी। फिर उसने कहा, तुम्हें हमारे चकित होने के बारे में बुरा मानने की जरूरत नहीं है बॉन्ड। देखो, हमें इस बात का जरा भी आइडिया नहीं था। तुमने और रॉल्फ ने अपना राज बड़ी खूबी से बनाए रखा है। मुझे इस बात पर बहुत खुशी है। ये आपका बड़प्पन है मिस एक्रॉयड, उर्सुला ने धीमी आवाज में कहा। आपको इस बारे में नाराज होने का पूरा हक है। रॉल्फ ने बहुत बुरा व्यवहार किया है, खास तौर पर आपके साथ।
फ्लोरा ने उसकी बाह को थपथपाते हुए कहा, अरे तुम्हें इस बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है। रॉल्फ मुसीबत में था और बाहर निकलने के लिए जो एक अकेला रास्ता था उसने वही चुना। उसकी जगह मैं होती तो मैं भी यही करती। हालांकि मैं ये जरूर सोचती हूं कि काश उसने मुझे अपना राजदार बनाया होता, मैं उसे कभी धोखा नहीं देती। पोयरो ने मेज को हल्के से थपथपाया और बड़े अर्थपूर्ण ढंग से खंखार कर अपना गला साफ किया। फ्लोरा बोली, लो मीटिंग शुरू होने वाली है। मिस्टर पोयरो का इशारा है कि हम बातें ना करें। लेकिन मुझे एक बात बताओ, रॉल्फ है कहाँ? अगर कोई जानता होगा तो वो तुम हो। लेकिन मैं नहीं जानती, मैं बिल्कुल नहीं जानती, उर्सुला ने कहा। वो लिवरपूल में गिरफ्तार नहीं हुआ है? अखबार में तो यही छपा था, रेमंड ने पूछा। वो लिवरपूल में नहीं है, पोयरो ने रुखाई से कहा। सच तो ये है कि कोई नहीं जानता वो कहाँ है, मैंने कहा। सिवाय hercule पोयरो के। क्यों? रेमंड ने कहा। पोयरो ने गंभीरता से रेमंड के इस मजाक का जवाब दिया, मैं हर चीज जानता हूं और ये बात तुम याद रखना। जेफरी रेमंड ने भवें चढ़ाई। हर चीज? ये तो बहुत बड़ी बात है। क्या आपका मतलब है आप सचमुच ये अनुमान लगा सकते हैं कि रॉल्फ पैटन कहां छिपा हुआ है? आप उसे अनुमान कहते हैं, मैं उसे जानना कहता हूं, पोयरो ने दृढ़ता से जवाब दिया। मैंने तुक्का लगाया, क्या वो क्रैंचेस्टर में है? नहीं, क्रैंचेस्टर में नहीं है, पोयरो ने कहा। उसने और कुछ नहीं कहा, लेकिन उसके इशारे पर सभी लोग अपनी अपनी जगह पर बैठ गए। इसी के साथ एक बार फिर से दरवाजा खुला और दो और लोग अंदर आए और दरवाजे के पास बैठ गए। ये थे पार्कर और मिस रसेल। पोयरो ने कहा, गिनती पूरी हो गई है, अब सब यहां मौजूद हैं। उसके लहजे में संतोष का पुट था और इसी के साथ मैंने कमरे में बैठे लोगों के चेहरे पर कुछ बेचैनी का सा भाव तैरते देखा। इस सब में कुछ फंदे जैसा संकेत था, ऐसा फंदा जो लगातार कसता जा रहा हो। पोयरो ने बड़े ही महत्वपूर्ण ढंग से एक लिस्ट से नाम पढ़े। Mrs Ackroyd, Miss Flora Ackroyd, Major Blunt, Mister Geoffrey Raymond, Mrs Ralph Paton, John Parker, Elizabeth Russell. फिर उसने उस कागज को मेज पर रख दिया। इस सब का क्या मतलब है? रेमंड ने कहा। पोयरो ने कहा, जो लिस्ट अभी मैंने पढ़ी है वो संदिग्ध लोगों की लिस्ट है। यहां मौजूद आप सभी लोगों में से हर एक के पास मिस्टर एक्रोयड की हत्या करने का अवसर मौजूद था। एक चीख मारकर मिसेस एक्रोयड उछलकर खड़ी हो गईं। उनका गला फड़फड़ा रहा था। मुझे ये सब अच्छा नहीं लग रहा है, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा, मैं घर जाना चाहती हूं, वो अजीब से स्वर में बोली। पोयरो ने कड़े स्वर में कहा, आप तब तक घर नहीं जा सकती जब तक आप वो सब ना सुन लें जो मुझे कहना है। मैं शुरू से शुरू करूंगा। जब मिस एक्रॉयड ने मुझे इस मामले की जांच करने के लिए कहा था, मैं डॉक्टर शेपर्ड के साथ फर्नली गया था। मैं उनके साथ टेरेस पर भी गया, जहां मुझे खिड़की की मुंडेर पर पैरों के निशान दिखाए गए। वहां से इंस्पेक्टर रेगलान मुझे उस रास्ते पर ले गए जो बड़े रास्ते से जाकर मिलता है। मेरा ध्यान एक छोटे से समर हाउस पर गया और मैंने उसकी अच्छी तरह तलाशी ली। वहां मुझे दो चीजें मिली, कलफ लगे सूती कपड़े का एक टुकड़ा और बत्तख के पंख की एक डंडी। सूती कपड़े के टुकड़े से मैंने किसी नौकरानी के एप्रन का अनुमान लगाया। जब इंस्पेक्टर रेगलान ने मुझे घर के लोगों की लिस्ट दिखाई तो मैंने फौरन देखा कि नौकरानियों में से एक उर्सुला बॉन्ड के पास कोई सच्चा सबूत नहीं था कि वो कब कहां पर थी। उसकी अपनी कहानी के मुताबिक वो साढ़े नौ बजे से दस बजे तक अपने कमरे में थी, लेकिन मान लीजिए कि उस समय वो समर हाउस में थी। अगर ऐसा था तो वो वहां किसी से मिलने गई होगी। अब हमें डॉक्टर शेपर्ड से ये पता चला कि उस रात बाहर से कोई व्यक्ति मकान पर आया था, वो अजनबी जिससे वे फाटक पर मिले थे। पहली नजर में लगा कि हमारी समस्या हल हो गई है और वो अजनबी उर्सुला बॉन्ड से मिलने समर हाउस में गया होगा। ये तो पक्का था कि वो समर हाउस में गया था, क्योंकि वो बत्तख के पंख की डंडी हमें वहां मिली थी। उस डंडी ने मुझे फौरन ये आइडिया दिया कि वो कोई नशीली दवाइयां लेने वाला आदमी था, ऐसा आदमी जिसे ये आदत अमेरिका में पड़ी होगी, जहां कोकीन सूंघना बहुत आम है। जिस आदमी से डॉक्टर शेपर्ड की मुलाकात हुई थी उसके बोलने का लहजा अमेरिकी था, जो इस अनुमान से मेल खाता था। लेकिन रुकावट एक वजह से थी, समय मेल नहीं खाता था। उर्सुला बॉन्ड उस समर हाउस में निश्चय ही साढ़े नौ बजे से पहले नहीं गई होगी, जबकि वो आदमी वहां नौ बजकर कुछ मिनट पर पहुंचा होगा। तब मुझे दूसरा अनुमान लगाना पड़ा कि उस समर हाउस में एक नहीं बल्कि दो मुलाकातें हुई होंगी। जैसे ही मैंने ये दूसरा अनुमान लगाया, मुझे कई महत्वपूर्ण तथ्य मिले। मैंने पाया कि घर का प्रबंध करने वाली मिस रसेल उसी सुबह डॉक्टर शेपर्ड से मिलने गई थी और उसने नशीली दवाओं के शिकार लोगों में काफी दिलचस्पी दिखाई थी। पंख की डंडी के साथ इस बात को मिलाकर देखने पर मैंने ये मान लिया कि वो आदमी उर्सुला बॉन्ड से नहीं बल्कि मिस रसेल से मिलने फर्नली आया था। तब फिर उर्सुला बॉन्ड किससे मिलने आई थी? मुझे ज्यादा देर तक सोचना नहीं पड़ा। पहले मुझे एक शादी की अंगूठी मिली जिस पर फ्रॉम आर और एक तारीख खुदी हुई थी। फिर मुझे पता चला कि नौ बजकर पच्चीस मिनट पर रॉल्फ पैटन उस रास्ते पर आता दिखाई दिया था जो समर हाउस की तरफ जाता है, और मुझे उस बातचीत के बारे में भी बताया गया जो गांव के पास के जंगल में उस दोपहर को सुनी गई थी, रॉल्फ पैटन और किसी अनजान लड़की के बीच।
इस तरह सारे तथ्य एक के बाद एक व्यवस्थित ढंग से सजते गए। गुप्त शादी, हादसे के दिन एक सगाई की घोषणा, जंगल में वो तूफानी बातचीत और उसी रात समर हाउस में मिलने का इंतज़ाम। संयोग से इसने एक बात मेरे सामने साफ़ कर दी कि रॉल्फ पैटन और उर्सुला बॉन्ड के पास मिस्टर एक्रॉयड को रास्ते से हटाने के सबसे मज़बूत कारण थे। और इससे एक बात और साफ़ हो गई कि साढ़े नौ बजे रॉल्फ पैटन मिस्टर एक्रॉयड की स्टडी में मौजूद नहीं हो सकता था। तब हम इस जुर्म के दूसरे और सबसे दिलचस्प पहलू पर पहुँचे। साढ़े नौ बजे मिस्टर एक्रॉयड के साथ आखिर था कौन? रॉल्फ पैटन नहीं था जो समर हाउस में अपनी पत्नी के साथ था। चार्ल्स केंट भी नहीं था जो पहले ही वापस जा चुका था। तब वो था कौन? और तब मैंने अपना सबसे समझदारी भरा सवाल पूछा, क्या उनके साथ कोई था भी? इतना कहकर पॉयरो आगे झुका और उसने आखिरी शब्द किसी विजेता के अंदाज में हमारी तरफ़ फेंके। फिर वो उस आदमी की तरह पीछे को टिक गया जिसने निशाने पर तीर मार दिया हो। लेकिन रेमंड उसकी इस बात से प्रभावित नहीं दिखाई दिया और उसने नरमी से उसका विरोध किया। मुझे नहीं पता कि आप मुझे झूठा साबित करने की कोशिश क्यों कर रहे हैं, मिस्टर पॉयरो, लेकिन यह मामला सिर्फ़ मेरी गवाही पर नहीं टिका है। याद कीजिए, मेजर ब्लंट ने भी मिस्टर एक्रॉयड को किसी से बातें करते सुना था। वे टेरेस पर थे और शब्दों को साफ़ साफ़ नहीं सुन पाए थे, लेकिन उन्होंने आवाज़ें ज़रूर सुनी थीं। पॉयरो ने सिर हिलाया और आहिस्ता से कहा, मैं बिल्कुल नहीं भूला हूँ, लेकिन मेजर ब्लंट का तो यह ख्याल था कि मिस्टर एक्रॉयड के साथ आप थे। एक पल के लिए ऐसा लगा कि रेमंड को धक्का लगा, फिर उसने जल्दी ही खुद को संभाल लिया। मेजर ब्लंट अब जानते हैं कि उन्हें गलती लगी थी, उसने कहा। पॉयरो ने कुछ सोचने वाले अंदाज में कहा तो भी उनके ऐसा सोचने के पीछे कोई कारण तो रहा होगा। मैं जानता हूँ आप क्या कारण बताएँगे, लेकिन वो काफ़ी नहीं है। हमें कहीं और खोजना चाहिए। मैं आपको दूसरे तरीके से समझाता हूँ। केस के शुरू से ही मुझे एक बात अजीब लगती रही है। जो शब्द मिस्टर रेमंड ने सुने थे, वो काफ़ी अजीब हैं। और मुझे यह समझ नहीं आया कि आप लोगों में से किसी को भी वो अजीब क्यों नहीं लगे। मिस्टर रेमंड ने उन्हें यह वाक्य कहते हुए सुना था, मेरी जेब पर हाल के दिनों में इतना बोझ पड़ा है कि मुझे डर है तुम्हारे अनुरोध को मानना मेरे लिए संभव नहीं है। क्या आप लोगों में से किसी को भी इस बात के बारे में कुछ अजीब नहीं लगता?
मुझे तो नहीं लगता, रेमंड ने कहा। उन्होंने अक्सर मुझे ऐसे पत्र बोलकर लिखवाए हैं और करीब करीब ऐसे ही शब्दों का इस्तेमाल किया है। वही तो वही तो मैं पहुँचने की कोशिश कर रहा हूँ, पोयरो चिल्लाया। क्या किसी आदमी से आमने सामने बात करते समय कोई ऐसे शब्दों का प्रयोग करेगा? ये असंभव है कि ये वाक्य किसी सचमुच की बातचीत का हिस्सा हो। अगर वे कोई पत्र बोलकर लिखवा रहे होते, तब ज़रूर ऐसी भाषा का प्रयोग करना संभव था। आपका मतलब है कि वे किसी पत्र को पढ़ रहे थे, लेकिन तब भी वे किसी को तो पढ़कर सुना रहे होंगे, रेमंड ने धीरे से कहा। लेकिन क्यों? हमारे पास कोई सबूत नहीं है कि कमरे में कोई और भी था। मिस्टर एक्रॉयड की आवाज़ के अलावा और कोई आवाज़ नहीं सुनी गई थी, याद कीजिए। लेकिन निश्चय ही कोई भी आदमी उस तरह के पत्रों को ऊँचे स्वर में बोलकर खुद को पढ़कर नहीं सुनाएगा, तब तक जब तक कि वो पागल न हो गया हो। पोयरो ने आहिस्ता से कहा, आप सभी लोग एक बात भूल गए हैं, वो अजनबी जो पिछले बुधवार को मकान पर आया था। सब लोग एकटक उसकी तरफ़ देखने लगे। पोयरो ने उत्साह भरे ढंग से सिर हिलाते हुए कहा, हाँ हाँ, बुधवार को। वो युवक अपने आप में महत्वपूर्ण नहीं था, लेकिन जिस कंपनी का वो प्रतिनिधि था वो कंपनी महत्वपूर्ण है। डिक्टाफोन कंपनी, रेमंड ने सांस छोड़ते हुए कहा। अब मैं समझा, आपका ख्याल है डिक्टाफोन। जी हाँ, पोयरो ने सिर हिलाकर कहा। आपको याद है मिस्टर एक्रॉयड ने एक डिक्टाफोन खरीदने का वादा किया था। मैंने उस कंपनी से पूछताछ की। उनका जवाब है कि मिस्टर एक्रॉयड ने उनके प्रतिनिधि से एक डिक्टाफोन खरीदा था। उन्होंने ये बात आपसे क्यों छिपाई ये मैं नहीं जानता। शायद वे मुझे हैरान करना चाहते होंगे, रेमंड बुदबुदाया। उनमें लोगों को हैरान करने की बच्चों जैसी आदत थी। एक दो दिन तक छिपाए रखना चाहते होंगे शायद। शायद किसी नए खिलौने की तरह उससे खेल रहे हों। हाँ, ये बात ठीक फिट बैठती है। आप सही कह रहे हैं, कोई भी आदमी आम बातचीत में ऐसे शब्द इस्तेमाल नहीं करेगा। और इससे ये भी बात साफ हो जाती है कि मेजर ब्लंट ने ये क्यों समझा कि स्टडी में आप थे। जो भी शब्द उन्हें सुनाई दिए वे बोलकर लिखवाने वाले टुकड़े थे, और इसीलिए उनके अवचेतन मन ने यह तय कर लिया होगा कि अंदर आप थे। चेतन रूप से वे किसी और बिल्कुल अलग मामले में उलझे थे। वो सफेद आकृति जिसकी झलक उन्हें मिली थी, उन्होंने सोचा था कि वो मिस एक्रॉयड थीं, जबकि सच ये था कि वो उर्सुला बॉन्ड का सफेद एप्रन था जो उन्हें दिखाई दिया था जब वो चुपके से समर हाउस की तरफ जा रही थी। रेमंड अपने पहले आश्चर्य से उबर आया था। उसने कहा, मैं तो ऐसा कभी नहीं सोच पाता। आपकी ये खोज हालाँकि अद्भुत है, लेकिन फिर भी बुनियादी चीज को ये बिना बदले ही छोड़ देती है। मिस्टर एक्रॉयड साढ़े नौ बजे जिंदा थे, क्योंकि वे डिक्टाफोन में बोल रहे थे। ये भी साफ है कि चार्ल्स केंट तब तक उस जगह से जा चुका था। रही बात रॉल्फ पैटन की, वो उर्सुला की तरफ देखकर कुछ हिचकिचाया। उर्सुला ने स्थिर भाव से उत्तर दिया, रॉल्फ और मैं पौने दस से कुछ पहले अलग हुए थे। वो घर के नजदीक नहीं गया, ये मैं पक्के तौर पर कह सकती हूँ। उसका ऐसा कोई इरादा नहीं था। उस वक्त वो किसी भी कीमत पर अपने सौतेले पिता से मिलने जाना नहीं चाहता था। ऐसा नहीं है कि मुझे तुम्हारी बात पर विश्वास नहीं है उर्सुला, रेमंड ने कहा। मुझे हमेशा से यकीन रहा है कि पैटन निर्दोष था, लेकिन हमें कानून और अदालत के बारे में सोचना पड़ता है और जो प्रश्न पूछे जाएँगे उनके बारे में भी। वो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति में है, लेकिन अगर वो सामने आए तो शायद मामला कुछ सुधर सकता है। पोयरो ने उसकी बात बीच में काट दी। तो ये है आपकी सलाह कि उसे सामने आना चाहिए। निश्चय ही, अगर आप जानते हैं कि वो कहाँ है। मैं देख रहा हूँ कि आपको विश्वास नहीं है कि मुझे मालूम है, और मैंने अभी आपको बताया था कि मुझे सब कुछ मालूम है। टेलीफोन के उस संदेश के बारे में, खिड़की की मुंडेर पर पैरों के निशान के बारे में, रॉल्फ पैटन के छिपने की जगह के बारे में मुझे सब कुछ मालूम है। तो कहाँ है वो? ब्लंट ने तीखी आवाज में पूछा। ज्यादा दूर नहीं, पोयरो ने मुस्कुराते हुए कहा। क्रैंचेस्टर में? मैंने पूछा। पोयरो मेरी तरफ मुड़ा। आप हमेशा मुझसे यही पूछते हैं, क्रैंचेस्टर का यह ख्याल आपके दिमाग में इतना बैठ क्यों गया है? जी नहीं, वो क्रैंचेस्टर में नहीं है, वो वहाँ है। उसने नाटकीय अंदाज में उंगली से इशारा किया। सबके सिर उधर ही घूम गए। दरवाजे पर रॉल्फ पैटन खड़ा था। अध्याय 24। मेरे लिए वो पल काफी बेचैन कर देने वाला था। आगे क्या कुछ हुआ ये तो बड़ी मुश्किल से मेरे पल्ले पड़ा, लेकिन ऊंचे ऊंचे उत्तेजित स्वर और आश्चर्य भरी चीखें सुनाई दी। जब मैंने खुद पर इतना काबू पा लिया कि ये समझ सकूँ क्या हो रहा था, तो मैंने देखा रॉल्फ पैटन अपनी पत्नी के पास खड़ा था, उसके हाथ को अपने हाथ में लिए और कमरे की उस तरफ से मुझे देखकर मुस्कुरा रहा था। पोयरो भी मुस्कुरा रहा था और मेरी तरफ अर्थपूर्ण ढंग से उंगली हिला रहा था। क्या मैंने आपसे कम से कम छत्तीस बार नहीं कहा है कि hercule पोयरो से बातों को छिपाना बेकार है? उसने कहा कि ऐसे मामलों में वो हर बात पता लगा ही लेता है। फिर वो दूसरों की तरफ मुड़ा।
आपको याद है, एक दिन हमने एक मेज के गिर्द एक छोटी सी मीटिंग की थी। हम बस छह लोग थे। मैंने बाकी पांच लोगों पर आरोप लगाया था कि उनमें से हर एक मुझसे कुछ छिपा रहा था। उनमें से चार ने अपने भेद मुझे बता दिए। डॉक्टर शेपर्ड ने अपना राज नहीं बताया, लेकिन मेरे मन में लगातार शक बना रहा। डॉक्टर शेपर्ड उस रात रॉल्फ को खोजने के लिए थ्री बोर्स गए। वो उन्हें वहां नहीं मिला, लेकिन मान लीजिए कि वो उन्हें घर लौटते समय रास्ते में मिल गया। डॉक्टर शेपर्ड कैप्टन पैटन के मित्र थे और वे सीधे वहां से आए थे जहां जुर्म हुआ था। वे जानते रहे होंगे कि मामला पैटन के पूरी तरह खिलाफ है। शायद वे आम लोगों से ज्यादा जानते थे। मैं जानता था, मैंने शर्मिंदगी के साथ कहा। मेरा ख्याल है कि अब मैं सब कुछ साफ साफ बता ही देता हूं। मैं उस दिन दोपहर के बाद रॉल्फ से मिलने गया था। पहले तो उसने मुझे अपने राज का साझीदार बनाने से इनकार किया, लेकिन बाद में उसने मुझे अपनी शादी के बारे में बताया और उस परेशानी के बारे में भी जिसमें वो फंसा हुआ था। जैसे ही हत्या का पता चला, मुझे एहसास हो गया कि एक बार तथ्य पता चल गए तो रॉल्फ पर शक हुए बिना नहीं रहेगा, या अगर उस पर नहीं तो उस लड़की पर जिससे वो प्यार करता था। उस रात मैंने सारी बातें साफ साफ उसके सामने रखीं। इस ख्याल ने कि शायद उसे ऐसी गवाही देनी पड़े जो उसकी पत्नी को फंसा दे, उसे हर कीमत पर यह संकल्प करने पर मजबूर कर दिया कि मैं हिचकिचाया। मेरी बात रॉल्फ ने पूरी की कि यहां से निकल लिया जाए। बात यह है कि उर्सुला मुझसे विदा लेकर घर की तरफ गई थी। मैंने सोचा कि हो सकता है उसने मेरे सौतेले पिता से एक बार फिर से बात करने की कोशिश की हो। वे पहले ही उस दोपहर को उससे बड़ी रुखाई से बोले थे। मुझे लगा कि उन्होंने उसे इतना अपमानित कर दिया हो, इतनी बुरी तरह कि बिना जाने वो क्या कर रही थी कि उसने उन पर वार कर दिया हो। वो रुक गया। उर्सुला ने अपना हाथ उसके हाथ से खींच लिया और पीछे हट गई। तुमने ऐसा सोचा रॉल्फ? सचमुच तुमने सोचा कि मैंने उनका खून किया होगा? पोयरो ने रुखाई से कहा, आइए हम डॉक्टर शेपर्ड के दोषपूर्ण आचरण पर वापस लौटते हैं। डॉक्टर शेपर्ड ने जो वे रॉल्फ के लिए कर सकते थे वो किया। वे पुलिस से कैप्टन पैटन को छिपाने में सफल रहे। लेकिन कहां? अपने घर में? रेमंड ने पूछा। अरे नहीं, बिल्कुल नहीं, पोयरो ने कहा। आपको खुद से वो सवाल करना चाहिए जो मैंने किया था। अगर एक डॉक्टर किसी युवक को छिपा रहा है तो वो कौन सी जगह चुनेगा? वो यकीनन कहीं पास में होनी चाहिए। मैंने क्रैंचेस्टर के बारे में सोचा। कोई होटल? नहीं। लॉज या किराए का मकान? बिल्कुल नहीं। तो फिर कहां हो सकता है? फिर मुझे सूझा, नर्सिंग होम, मानसिक रूप से अस्वस्थ लोगों का नर्सिंग होम।
फिर मैंने अपनी इस धारणा को आजमाया। मैंने अपने एक मानसिक रोगी भतीजे की कहानी गढ़ी। मिस कैरोलिन से उपयुक्त नर्सिंग होम के बारे में राय लेने के लिए मैं गया। उन्होंने मुझे दो के नाम सुझाए जो क्रंचेस्टर के पास थे और जहाँ उनके भाई ने मरीजों को भेजा था। मैंने वहाँ चेक किया। उनमें से एक नर्सिंग होम में एक मरीज खुद डॉक्टर के द्वारा शनिवार की सुबह लाया गया था। हालाँकि उसका नाम बदला हुआ था, लेकिन उस मरीज को कैप्टन पैटन के रूप में पहचानना मेरे लिए मुश्किल नहीं था। कुछ जरूरी कार्रवाई के बाद मुझे उनको घर लाने की इजाजत मिल गई। ये कल सुबह सवेरे मेरे घर पहुँच गए। मैंने अफसोस से उसकी तरफ देखा और बुदबुदाया, कैरोलिन का वो गृह मंत्रालय का विशेषज्ञ, और सोचने की बात है कि मैं इस पहेली को बूझ नहीं सका। पोयरो ने दबे स्वर में कहा, अब आप समझे कि मैंने क्यों आपके लिखे हुए ब्यौरे में आपके संकोच की तरफ आपका ध्यान दिलाया था। जहाँ तक उसमें लिखा था वो सच था, लेकिन उसमें पूरा ब्यौरा नहीं था। मैं इतना हक्का बक्का रह गया कि उसकी बात से सहमति भी नहीं जता सका। रॉल्फ ने कहा, डॉक्टर शेपर्ड ने बहुत वफादारी का काम किया है। वे हर मुसीबत में मेरे साथ खड़े रहे हैं। उन्होंने वही किया जो उन्हें लगा कि ठीक था। अब जो मिस्टर पोयरो ने मुझे बताया है उससे मैं समझ पा रहा हूँ कि वाकई ये सबसे अच्छा तरीका नहीं था। मुझे सामने आकर नतीजों का सामना करना चाहिए था। बात यह है कि नर्सिंग होम में हम अखबार नहीं देख पाते थे। मुझे कुछ पता ही नहीं था कि बाहर क्या चल रहा है। पोयरो ने रुखाई से कहा, डॉक्टर शेपर्ड विवेक की मूर्ति बने रहे हैं, लेकिन मैं सभी छोटे छोटे भेदों का पता लगा लेता हूँ। यही मेरा काम है। क्या अब हम उस रात क्या हुआ इसके बारे में तुम्हारा बयान सुन सकते हैं? रेमंड ने अधीरता से कहा। आप सब उसे पहले से ही जानते हैं, रॉल्फ बोला। मेरे बताने लायक तो बहुत कम है। मैं समर हाउस से करीब 9:45 पर चला और गलियों में चक्कर लगाता रहा, अपने मन में ये तय करने की कोशिश करते हुए कि आगे क्या करूँ। मुझे ये मानना होगा कि मेरे पास अपने समय के बारे में रत्ती भर सबूत नहीं है, लेकिन मैं कसम खाकर कहता हूँ कि मैं कभी स्टडी तक नहीं गया और मैंने अपने सौतेले पिता को जिंदा या मुर्दा देखा ही नहीं। दुनिया जो चाहे समझे, मैं चाहता हूँ आप सब मेरा विश्वास करें। रेमंड बुदबुदाया, कोई सबूत नहीं है ये तो बुरी बात है, लेकिन मैं निश्चय ही तुम्हारी बात पर यकीन करता हूँ, लेकिन तुम इस मामले में फंसे हुए हो। पोयरो ने बड़ी ही जिंदा दिल आवाज में कहा, हालाँकि इस बात से चीजें बहुत आसान भी हो जाती हैं, एकदम आसान। हम सब मुंह बाए उसे देख रहे थे। आप समझे मेरा मतलब? नहीं, बस इतना कि कैप्टन पैटन को बचाने के लिए असली अपराधी को अपना जुर्म कबूल करना होगा। हम सब अभी भी मुंह बाए उसे देख रहे थे।
हाँ हाँ, मेरा मतलब वही है जो मैं कह रहा हूँ। अब देखिए, मैंने इंस्पेक्टर रेगलान को यहाँ नहीं बुलाया। इसके पीछे भी एक कारण था। मैं उन्हें वो सब नहीं बताना चाहता था जो मैं जानता था। कम से कम आज की रात मैं उन्हें सब कुछ नहीं बताना चाहता था। फिर वो आगे को झुका और अचानक उसकी आवाज़ और उसका पूरा हाव भाव बदल गया। सहसा वो खतरनाक हो उठा। मैं जो आपसे बात कर रहा हूँ, मैं जानता हूँ कि मिस्टर एक्रॉयड का हत्यारा इस समय इस कमरे में है। मैं जो कह रहा हूँ, वो हत्यारे को ही कह रहा हूँ। कल सच्चाई इंस्पेक्टर रेगलान को बता दी जाएगी। आप समझ रहे हैं ना? एक तनाव भरी चुप्पी छा गई। इसी बीच पोयरो के घर की वो बूढ़ी फ्रांसीसी नौकरानी एक प्लेट में तार से आया संदेश लिए हुए आई। पोयरो ने लिफाफा फाड़कर तार से आया संदेश बाहर निकाला। अचानक ब्लंट की आवाज़ कमरे में गूंजी। आपका कहना है कि हत्यारा हमारे बीच है। आप जानते हैं कौन है? इस बीच पोयरो उस संदेश को पढ़ चुका था। उसने उसे हाथ में मसल दिया। अब मैं जानता हूँ, उसने उस मुचड़े हुए कागज़ को थपथपाते हुए कहा। ये क्या है? रेमंड ने पूछा। बेतार से आया संदेश, पानी के एक जहाज़ से, जो अब अमेरिका के रास्ते पर है। कमरे में मौत जैसी खामोशी छा गई। पोयरो उठकर झुका, फिर बोला, सज्जनों और देवियों, मेरी ये छोटी सी मीटिंग अब खत्म होती है। बस इतना याद रहे, सच्चाई कल सुबह इंस्पेक्टर रेगलान तक पहुँच जाएगी। अध्याय 25। औरों के जाने के बाद पोयरो ने मुझे रुकने के लिए हल्का सा इशारा किया। मैंने मान लिया और आग के नज़दीक जाकर सोचते हुए आतिशदान में पड़े लकड़ी के बड़े कुंदों को अपने बूट से थोड़ा हिलाया। मैं चकराया हुआ था। पहली बार मैं पोयरो के मतलब के बारे में सिर पैर कुछ भी समझ नहीं पा रहा था। पल भर के लिए मुझे ये भी ख्याल आया कि जो दृश्य मैंने अभी देखा था वो बड़बोलेपन और डींग हाँकने का कोई बड़ा सा नमूना था। वो शायद मजाक कर रहा था ताकि वो खुद को दिलचस्प और महत्वपूर्ण बनाकर पेश कर सके। लेकिन अपने तमाम ख्यालों के बावजूद मैं एक बुनियादी असलियत में विश्वास करने पर मजबूर हो गया। उसके शब्दों में एक असली आफत भी झलक रही थी, एक खास किस्म की निर्विवाद सच्चाई। लेकिन मुझे अब भी यकीन था कि वो गलत रास्ते पर था। जब आखिरी शख्स भी चला गया तो दरवाज़ा बंद करके वो आग के नज़दीक चला आया। उसने आहिस्ता से कहा, तो मित्र, आप इस सब के बारे में क्या सोचते हैं?
मैंने साफ साफ कहा, मुझे समझ नहीं आ रहा कि क्या सोचूं। इस सब का मतलब क्या था? दोषी व्यक्ति को इतनी लंबी चेतावनी देने की बजाय आप सीधे सीधे सच्चाई के साथ इंस्पेक्टर रेगलान के पास क्यों नहीं चले गए? पोयरो बैठ गया और उसने रूसी सिगरेट का एक डिब्बा निकाला। एक दो मिनट तक वो खामोशी से सिगरेट पीता रहा। फिर बोला, अपने दिमाग की कोशिकाओं का इस्तेमाल कीजिए। मेरे हर काम के पीछे हमेशा एक कारण होता है। मैं पल भर हिचकिचाया और फिर मैंने धीरे धीरे कहा, पहला कारण जो मुझे समझ आ रहा है वो ये है कि आप खुद नहीं जानते कि दोषी कौन है, लेकिन आपको यकीन है कि वो यहाँ आए लोगों में से ही मिलेगा। इसलिए आपके शब्द उस अनजान हत्यारे को अपना अपराध स्वीकार कर लेने के लिए मजबूर करने को कहे गए हैं। पोयरो ने मंजूरी में सिर हिलाया। अच्छा विचार है, लेकिन सच नहीं है। मैंने सोचा शायद कि उसे ये विश्वास दिलाकर कि आप जानते हैं, आप उसे खुले में आने पर मजबूर कर सकेंगे। हो सकता है जैसे उसने मिस्टर एक्रॉयड को खामोश किया था, वो आपको भी खामोश करने की कोशिश करे, इससे पहले कि आप कल कोई कदम उठा सकें। माफ करना मेरे दोस्त, लेकिन अपने आप को चारे की तरह इस्तेमाल करके जाल बिछाने की बहादुरी मुझमें नहीं है, उसने बड़े ही सपाट शब्दों में कहा। फिर मैं आपकी बात समझ पाने में नाकाम हूं। निश्चय ही हत्यारे को इस तरह खबरदार करके आप उसे भाग निकलने की छूट देने का जोखिम ले रहे हैं। पोयरो ने सिर हिलाया। वो भाग नहीं सकता। उसके सामने सिर्फ एक ही रास्ता है और वो रास्ता आज़ादी की तरफ नहीं ले जाता। मैंने अविश्वास से पूछा, आपको सचमुच विश्वास है कि आज रात यहां इकट्ठे लोगों में से ही एक कोई हत्यारा है? हां मेरे दोस्त, मुझे पूरा यकीन है। उनमें से कौन? कुछ मिनट तक चुप्पी छाई रही। फिर पोयरो ने सिगरेट के टोटे को आतिशदान में फेंक दिया और एक आहिस्ता सोचती हुई सी आवाज में बोलना शुरू किया, मैं आपको उसी रास्ते पर ले जाऊंगा जिस रास्ते पर मैं खुद सफर कर चुका हूं। हर कदम आप मेरा साथ देंगे और खुद देखेंगे कि सारे तथ्य निर्विवाद रूप से एक ही आदमी की तरफ इशारा करते हैं। सबसे पहली बात, दो तथ्यों और समय में थोड़ी सी असंगति थी जिसने खास तौर पर मेरा ध्यान खींचा। पहला तथ्य था वो टेलीफोन कॉल। अगर रॉल्फ पैटन सचमुच हत्यारा था तो उस टेलीफोन कॉल का कोई अर्थ ही नहीं था। इसलिए मैंने अपने आप से कहा, रॉल्फ पैटन हत्यारा नहीं है। मैंने इस बात की तसल्ली की कि वो टेलीफोन घर से किसी ने नहीं किया था। तो भी मुझे यकीन था कि उस शाम को जो लोग वहां मौजूद थे उन्हीं में से मुझे अपने अपराधी को खोजना है। इसलिए मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि वो टेलीफोन किसी सहयोगी ने किया होगा। हालांकि मैं इस नतीजे से ज्यादा खुश नहीं था, लेकिन उस वक्त मैंने इसे ऐसे ही रहने दिया। उसके बाद मैंने उस फोन कॉल के कारण की जांच की।
ये काम मुश्किल था। मैं उस तक सिर्फ उसके परिणाम को परख कर ही पहुंच सकता था, जो ये था कि हत्या का पता उसी रात चले बजाय अगली सुबह के। आप इस बात से सहमत हैं? हाँ, मैंने स्वीकार किया। मिस्टर एक्रॉयड ने आदेश दिया था कि उन्हें छेड़ा नहीं जाना है, इसलिए संभावना यही थी कि उस रात स्टडी में कोई नहीं जाता। बढ़िया, अब मामला आगे बढ़ने लगा है, लेकिन बातें अब भी धुंधली थीं। अगली सुबह की बजाय उसी रात जुर्म का पता चल जाने का क्या फायदा था? जो एकमात्र ख्याल मुझे आया कि हत्यारा ये जानते हुए कि अपराध का पता एक खास समय पर लगने वाला था, इस बात को पक्का कर सकता था कि जब दरवाजा तोड़ा जाए तो वो वहां मौजूद रहे या उसके फौरन बाद। और अब हम दूसरे तथ्य की तरफ आते हैं, दीवार के पास से खींची गई वो कुर्सी। इंस्पेक्टर रेगलान ने उसे कोई अहमियत नहीं दी, लेकिन इसके विपरीत मैंने उस बात को हमेशा से बहुत ही महत्वपूर्ण माना है। आपने अपने रिकॉर्ड में स्टडी का एक साफ सुथरा नक्शा बनाया है। अगर इस समय वो आपके पास होता तो आप देखते कि वो कुर्सी उस जगह बाहर खींची जाने पर जहां पार्कर ने बताया था, दरवाजे और खिड़की के बीच की सीधी रेखा के बीचों बीच आ जाती है। मैंने जल्दी से कहा, खिड़की के। आपको भी वही ख्याल आया है जो मुझे सबसे पहले आया था। मैंने सोचा था कि कुर्सी को इसलिए बाहर खींचा गया ताकि खिड़की से जुड़ी कोई चीज दरवाजे से दाखिल होने वाले व्यक्ति को दिखाई ना दे, लेकिन मैंने जल्दी ही इस अनुमान को रद्द कर दिया, क्योंकि वो कुर्सी हालांकि थी तो बड़े आकार की, लेकिन खिड़की का बहुत कम हिस्सा ढक रही थी, सिर्फ मुंडेर से नीचे तक का। लेकिन लेकिन मित्र, याद करो कि खिड़की के ठीक सामने किताबों और पत्रिकाओं से लदी एक मेज रखी थी। वो मेज बाहर को खींची गई कुर्सी के कारण पूरी तरह से उसकी ओट में आ जाती थी, और बस तभी मुझे फौरन सच का पहला पहला आभास हुआ। मान लीजिए कि उस मेज पर कुछ ऐसा था जो दिखना नहीं चाहिए था, कुछ ऐसा जो हत्यारे ने वहां रख दिया था। अभी तक मुझे कोई अंदाजा नहीं था कि वो चीज क्या हो सकती थी, लेकिन मुझे उसके बारे में कुछ बड़े दिलचस्प तथ्य मालूम थे। मसलन वो ऐसी चीज थी जिसे हत्यारा अपने साथ उस समय नहीं ले जा पाया जब उसने खून किया। उसी के साथ ये जरूरी था कि जैसे ही अपराध का पता चल जाए उस चीज को वहां से जल्दी से जल्दी हटा दिया जाए, और इस तरह वो टेलीफोन का संदेश और हत्यारे के लिए घटनास्थल पर उस समय मौजूद होने का अवसर जब लाश का पता चले।
अब घटनास्थल पर पुलिस के पहुँचने से पहले चार लोग थे। आप, पार्कर, मेजर ब्लंट और रेमंड। पार्कर को मैंने फ़ौरन हटा दिया, क्योंकि जिस भी समय अपराध का पता चलता, उसे तो वहाँ होना ही था। इसके अलावा वही था जिसने मुझे बाहर खींची गई कुर्सी के बारे में बताया था। इस तरह पार्कर शक के परे था। लेकिन तब तक भी मुझे ये लग रहा था कि संभव है मिसेस फेरर्स को ब्लैकमेल करने वाला वही हो। रेमंड और ब्लंट शक के दायरे में बने रहे, क्योंकि अगर अपराध का पता सुबह चलता तो काफ़ी हद तक ये संभव था कि वे घटनास्थल पर इतनी देर से पहुँचते कि मेज पर रखी चीज़ को खोजे जाने से रोक नहीं पाते। अब वो चीज़ क्या थी? आपने आज रात बातचीत के उस टुकड़े के बारे में मेरी दलीलें सुनी जो रेमंड ने सुना था। जैसे ही मुझे पता चला कि डिक्टाफोन कंपनी का एक प्रतिनिधि यहाँ आया था, डिक्टाफोन का ख्याल मेरे दिमाग में आया। आपने वे सारी बातें सुनी जो अभी आधा घंटा पहले मैंने इसी कमरे में कही। वे सब मेरी धारणा से सहमत थे, लेकिन ऐसा लगता है कि एक ज़रूरी तथ्य उनके ध्यान में नहीं आया। माना कि मिस्टर एक्रॉयड उस रात डिक्टाफोन का इस्तेमाल कर रहे थे, तब फिर डिक्टाफोन वहाँ मिला क्यों नहीं? इसके बारे में तो मैंने सोचा ही नहीं था, मैंने कहा। हम जानते हैं कि मिस्टर एक्रॉयड ने एक डिक्टाफोन खरीदा, लेकिन उनके सामान में कोई डिक्टाफोन नहीं मिला। तो अगर मेज से कोई चीज़ ले जाई गई तो वो चीज़ डिक्टाफोन ही रही होगी। लेकिन इसके रास्ते में कुछ कठिनाइयाँ थीं। सबका ध्यान तो कत्ल किए गए आदमी पर केंद्रित था। मेरे ख्याल में कोई भी आदमी कमरे में मौजूद दूसरे लोगों का ध्यान खींचे बिना उस मेज तक जा सकता था। लेकिन एक डिक्टाफोन का खास आकार होता है, उसे बस यूँ ही जेब में नहीं सरकाया जा सकता। तब कोई ऐसा साधन भी होना चाहिए था जिसमें डिक्टाफोन को रखा जा सके। मैंने उसे बीच में टोका, लेकिन डिक्टाफोन को हटाया क्यों जाए? इसके पीछे क्या कारण था? आप ना रेमंड की तरह हैं। आप ये मानकर चल रहे हैं कि साढ़े नौ बजे जो सुना गया वो मिस्टर एक्रॉयड की आवाज़ थी डिक्टाफोन में बोलती हुई। लेकिन इस उपयोगी आविष्कार पर कुछ पल जरा विचार कीजिए। आप उसमें बोलकर रिकॉर्ड कराते हैं, है ना? और बाद में किसी समय सेक्रेटरी या टाइपिस्ट उसे चालू करता है और आवाज़ फिर से सुनाई देती है, है कि नहीं? आपका मतलब है? मैंने ज़ोर से सांस खींची। पॉयरो ने सिर हिलाया। जी हाँ, मेरा वही मतलब है जो आप समझे।
साढ़े नौ बजे तक मिस्टर एक्रोयड मर चुके थे। वो आवाज़ डिक्टाफोन से आ रही थी, वे खुद नहीं बोल रहे थे। और हत्यारे ने उस मशीन को चालू किया होगा, तब वो उस कमरे में रहा होगा। संभव है, लेकिन हमें इस संभावना को खारिज नहीं करना चाहिए कि उसमें कोई ऐसी युक्ति लगाई गई जो उसे चालू करने के समय को पहले से तय कर दे, जैसा कि अलार्म घड़ी में होता है। लेकिन उस हालत में हमें हत्यारे की अपनी काल्पनिक तस्वीर में दो और विशेषताएं जोड़ लेनी चाहिए। वो ऐसा आदमी होना चाहिए जिसे मिस्टर एक्रोयड द्वारा मशीन खरीदे जाने की बात मालूम हो और साथ ही उसे यंत्रों की आवश्यक जानकारी भी हो। मैं अभी तक अपने दिमाग में यहाँ तक पहुँचा था जब हम खिड़की की मुंडेर पर पैरों के निशानों तक पहुँचे। यहाँ मेरे सामने तीन निष्कर्ष खुले थे। पहला, वे सचमुच रॉल्फ पैटन ने छोड़े थे। वो उस रात फर्नली में था और हो सकता है स्टडी के अंदर गया हो और उसने मिस्टर एक्रोयड को वहाँ मरा पाया हो। ये एक अनुमान था। दूसरा, ये भी संभावना थी कि पैरों के निशान किसी और ने छोड़े जिसके जूतों में संयोग से वैसे ही गुटके जड़े थे, लेकिन घर के लोगों के जूतों के तलवे क्रम्प रबर के थे और मैं इस संयोग पर विश्वास करने को तैयार नहीं था कि बाहर के किसी आदमी के ठीक वैसे ही जूते होंगे जैसे पैटन के पास थे। चार्ल्स केंट के पास बूट थे जो काफी फटीचर थे। डॉग एंड विसल में काम करने वाली लड़की ने मुझे यह बताया था। तीसरा निष्कर्ष था कि वे निशान किसी ने जानबूझकर बनाए जो रॉल्फ पैटन को संदेह का निशाना बनाना चाहता था। इस आखिरी नतीजे की परीक्षा के लिए कुछ बातों का पता लगाना जरूरी था। रॉल्फ पैटन के जूतों का एक जोड़ा पुलिस ने थ्री बोर्स से बरामद किया था। उसे ना तो रॉल्फ ने ना किसी और ने उस शाम पहना होगा, क्योंकि वे नीचे साफ करने के लिए दिए गए थे। पुलिस की धारणा के अनुसार रॉल्फ उसी किस्म का दूसरा जोड़ा पहने हुए था और मुझे पता चला कि यह बात सच थी कि उसके पास दो जोड़े थे। अब मेरी ये धारणा सच साबित हो, इसके लिए ये बात जरूरी थी कि हत्यारा उस शाम रॉल्फ के जूते पहनकर गया होगा, जिस हालत में रॉल्फ जरूर किसी किस्म का तीसरा जूता पहने होगा। अब ये तो मानना जरा मुश्किल था कि वो एक ही तरह के तीन जूते लाया होगा, इसलिए ज्यादा संभावना यही थी कि तीसरा जोड़ा बूटों का होगा। मैंने आपकी बहन को इस सिलसिले में कुछ जांच पड़ताल करने के लिए कहा, रंग पर थोड़ा ज्यादा जोर देते हुए, ताकि मेरी पूछताछ का असली कारण पता न चले। आपको उस जांच का परिणाम मालूम है। रॉल्फ पैटन के पास बूटों की एक जोड़ी भी थी। पहला सवाल जो मैंने रॉल्फ से कल सुबह पूछा जब वो मेरे घर आया कि वो उस रात पैरों में क्या पहने हुए था। उसने फौरन जवाब दिया कि उसने बूट पहन रखे थे। सच तो ये है कि वो उन्हें उस समय भी पहने हुए था, क्योंकि उन्हें बदलने का उसे कोई मौका ही नहीं मिला था।
इस तरह हम हत्यारे के एक कदम और पास आ गए। ऐसा शख्स जिसके पास उस दिन थ्री बॉर्स से रॉल्फ पैटन के इन जूतों को लेने का अवसर था। वो एक पल सांस लेने के लिए रुका और फिर थोड़ी ऊंची आवाज में बोला, एक और पॉइंट भी है। हत्यारा ऐसा व्यक्ति होगा जिसे सिल्वर टेबल से उस कटार को चुपके से उठा लेने का भी मौका मिला होगा। आप बहस के लिए कह सकते हैं कि घर का कोई भी आदमी ऐसा कर सकता था, लेकिन मैं आपको याद दिलाऊं कि फ्लोरा एक्रोइड को पूरा विश्वास था कि जब उसने मेज पर नजर डाली थी तो कटार वहां नहीं थी। अब जरा इन सारी बातों को दोहराएं, चूंकि सब कुछ साफ हो चुका है। ऐसा व्यक्ति जो उस रोज कुछ समय पहले थ्री बोर्स में था, ऐसा व्यक्ति जो एक्रोइड को इतनी अच्छी तरह जानता था कि उसे ये बात मालूम हो कि एक्रोइड ने एक डिक्टाफोन खरीदा था, ऐसा व्यक्ति जिसे मशीनों की जानकारी और शौक हो, जिसके पास मिस फ्लोरा के आने से पहले सिल्वर टेबल से कटार उठाने का मौका हो, जिसके पास ऐसा साधन हो जिसमें रखकर डिक्टाफोन को ले जाया जा सके, जैसे एक काला बैग, और जिसके पास अपराध का पता चल जाने के बाद स्टडी में अकेले रहने का मौका हो जब पार्कर पुलिस को फोन कर रहा था। यानी सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर शेपर्ड। अध्याय 26। एक डेढ़ मिनट के लिए बिल्कुल खामोशी छाई रही। फिर मैं हंस दिया। आप पागल हैं, मैंने कहा। जी नहीं, पॉयरो ने इत्मीनान से कहा, मैं पागल नहीं हूं। दरअसल समय में जो थोड़ा सा अंतर था उसी ने मेरा ध्यान आपकी तरफ खींचा था, एकदम शुरू ही में। समय का अंतर? मैंने चकराकर सवाल किया। जी हां, आपको याद होगा कि आपके साथ साथ सभी ने माना था कि लॉज से घर तक पैदल आने में पांच मिनट लगते थे, उससे भी कम अगर आप टेरेस को आने वाले छोटे रास्ते से आएं, लेकिन आप घर से नौ बजने में दस मिनट पर चले थे, अपने बयान के मुताबिक भी और पार्कर के बयान के मुताबिक भी, और तब भी नौ बजे थे जब आप लॉज के फाटक से बाहर निकले। वो रात ठंडी थी, ऐसी शाम नहीं थी कि आदमी धीरे धीरे टहलता हुआ चले। तब आपको पांच मिनट के रास्ते पर दस मिनट कैसे लगे? पूरा समय मुझे ये एहसास था कि हमारे पास सिर्फ आपका बयान था कि स्टडी की खिड़की अंदर से बंद की गई थी। एक्रोइड ने आपसे सिर्फ इतना पूछा था कि आपने उसे बंद कर दिया था, उसने खुद उठकर तो देखा नहीं था। तब मान लें कि खिड़की में चिटखनी नहीं लगी थी, क्या दस मिनट के उस अरसे में आपके पास इतना समय होगा कि आप दौड़कर बाहर ही बाहर घर से घूमकर जाएं, जूते बदलें, खिड़की से अंदर दाखिल हों, एक्रोइड को मारें और नौ बजे तक फाटक पर पहुंच जाएं? मैंने इस धारणा को खारिज कर दिया क्योंकि पूरी संभावना यही थी कि एक्रोइड उस रात जितना परेशान और घबराया हुआ था वो आपको खिड़की से अंदर आते सुन सकता था और तब वहां संघर्ष हुआ होता। लेकिन फर्ज करें कि आपने एक्रोइड को जाने से पहले ही मार दिया हो तो?
जब आप उसकी कुर्सी के पास खड़े हुए थे, फिर आप सामने के दरवाजे से जाते हैं, दौड़कर समर हाउस में जाते हैं, अपने साथ उस रात लाए बैग से रॉल्फ पैटन के जूते निकालकर पहनते हैं, गीली मिट्टी से होकर चलते हुए जाते हैं और खिड़की की मुंडेर पर निशान छोड़ते हैं, अंदर जाकर स्टडी के दरवाजे को अंदर से बंद करते हैं, दौड़कर समर हाउस जाते हैं, अपने जूते पहनते हैं और दौड़कर फाटक तक पहुँचते हैं। जब उस रोज आप मिसेस एक्रॉयड को बुलावा देने गए थे, तब मैंने खुद इसे आजमा कर देखा। इसमें पूरे दस मिनट लगे थे। फिर आप घर चले जाते हैं और आपके पास अपने वक्त का सबूत है, क्योंकि आपने डिक्टाफोन में साढ़े नौ बजे का समय भरा था। मेरे मित्र पॉयरो, मैंने ऐसी आवाज़ में कहा जो खुद मेरे कानों को अजीब और नकली जान पड़ी। आप इस मामले पर कुछ ज़्यादा ही सोच विचार करते रहे हैं। एक्रॉयड की हत्या करने से मुझे भला क्या फ़ायदा होने वाला था? सुरक्षा। वो आप थे जो मिसेस फेरर्स को ब्लैकमेल कर रहे थे। मिस्टर फेरर्स की मौत कैसे हुई, इसकी सबसे अच्छी जानकारी उस डॉक्टर के सिवा और किसे हो सकती थी जो उनका इलाज कर रहा था? जब आपने पहले दिन बगीचे में मुझसे बात की थी तो आपने साल भर पहले विरासत में कुछ पैसे मिलने की बात कही थी। मैं विरासत की किसी निशानी को खोजने में असफल रहा हूँ। मिसेस फेरर्स के बीस हज़ार पाउंड का हिसाब देने के लिए आपको किसी तरीके का आविष्कार करना था। उस पैसे से आपको फ़ायदा भी नहीं हुआ। उसका ज़्यादातर हिस्सा आपने सट्टे में गंवा दिया। फिर आपने उनको कुछ ज़्यादा ही खींच दिया और मिसेस फेरर्स ने ऐसा रास्ता अपनाया जिसकी आपने कल्पना भी नहीं की थी। अगर एक्रॉयड को सच्चाई का पता चल गया होता तो वो आप पर बिल्कुल दया नहीं करता। आप हमेशा के लिए बर्बाद हो जाते। और वो टेलीफोन संदेश? मैंने मुकाबला करने की कोशिश करते हुए पूछा। मैं आपसे स्वीकार करूँगा कि जब मुझे ये पता चला कि किंग्स एबट स्टेशन से आपको सचमुच फ़ोन किया गया था तो ये मेरे लिए सबसे बड़ी अड़चन साबित हुई। पहले तो मैंने ये मान लिया था कि आपने वो कहानी गढ़ी थी। वो सचमुच काफ़ी बढ़िया सूझ थी। आपके पास कोई बहाना तो होना चाहिए था ताकि आप फर्नली जा सकें, लाश को खोज सकें और इस तरह डिक्टाफोन को हटा सकें जिस पर आपके समय का सबूत निर्भर था। ये काम आपने कैसे किया, इसका बहुत गोलमोल सा विचार मेरे मन में था जब मैं उस पहले दिन आपकी बहन से मिलने आया था और मैंने पूछा था कि शुक्रवार की सुबह आपने किन किन मरीजों को देखा था। उस समय मिस रसेल का कोई ख्याल मेरे दिमाग में नहीं था। उनका आना तो बस एक संयोग था, क्योंकि उससे आपका ध्यान मेरे प्रश्नों के असली मकसद से हट गया। जो मैं खोज रहा था वो मुझे मिल गया। उस सुबह आपके मरीजों में एक अमेरिकी जहाज़ का एक कारिंदा भी था। उससे ज़्यादा उपयुक्त और कौन हो सकता था जो रात की गाड़ी से लिवरपूल जा रहा हो।
उसके बाद वो रास्ते से बिल्कुल बाहर समंदर की राह पर होता। मैंने देखा कि ओरायन नाम का जहाज़ शनिवार को रवाना हो रहा था और उस कारिंदे के नाम का पता करके मैंने उससे एक सवाल पूछते हुए उसे बेतार से संदेश भेजा। उसी का जवाब था जो आपने अभी देखा मुझे मिला था। उसने संदेश मेरी तरफ़ बढ़ा दिया। उस पर लिखा था, बिल्कुल सही, डॉक्टर शेपर्ड ने मुझे एक मरीज़ के घर पर एक पर्ची छोड़ने के लिए कहा था। मुझे उसके जवाब के साथ उन्हें स्टेशन से फ़ोन करना था। जवाब था, कोई उत्तर नहीं मिला। ये बड़ी ही चतुर सूझ थी, पोयरो ने कहा। फ़ोन सच्चा था। आपकी बहन ने आपको फ़ोन उठाकर बात करते सुना, लेकिन वास्तव में उधर से क्या कहा गया, इसके लिए तो सिर्फ़ आपका बयान ही था। मैंने जमाई ली। ये सब बहुत दिलचस्प है, लेकिन व्यावहारिक राजनीति के दायरे में मुश्किल से ही समाएगा। आपको ऐसा लगता है? याद कीजिए जो मैंने कहा, सच्चाई कल सुबह इंस्पेक्टर रेगलान तक पहुँच जाएगी। लेकिन आपकी भले स्वभाव वाली बहन की खातिर मैं आपको इससे बाहर निकलने के लिए एक और रास्ते का मौका दे सकता हूँ। जैसे उदाहरण के लिए नींद की दवा की ज़रूरत से ज़्यादा खुराक का केस हो सकता है। आप मेरा मतलब समझ रहे हैं ना? लेकिन कैप्टन रॉल्फ पैटन का नाम बिल्कुल साफ़ हो जाना चाहिए, हर हाल में, हर तरह से। मैं तो ये भी सुझाव दूँगा कि आप अपने इस ब्यौरे को पूरा करें, लेकिन अपने पहले के संकोच को त्यागते हुए। आप बहुत खुलकर सुझाव दे रहे हैं। क्या आप अपनी बात पूरी तरह खत्म कर चुके हैं? मैंने पूछा। अब चूँकि आपने मुझे याद दिलाया है तो सचमुच एक बात और है। आपके लिए ये बहुत ही नासमझी होगी अगर आप मुझे भी उस तरह खामोश करने की कोशिश करें जैसे आपने मिस्टर एक्रॉयड को चुप कराया। उस तरह का धंधा hercule पोयरो के खिलाफ सफल नहीं होता, समझे? मित्र पोयरो, मैंने थोड़ा मुस्कुराते हुए कहा, मैं और चाहे जो भी हूँ, लेकिन बेवकूफ़ नहीं हूँ। मैं उठकर खड़ा हो गया। खैर, अब मुझे घर चलना चाहिए। इस दिलचस्प और शिक्षाप्रद शाम के लिए धन्यवाद, मैंने कहा। पोयरो भी खड़ा हो गया और जब मैं कमरे से बाहर निकल रहा था, तब उसने भी झुककर मुझे विदा दी। अध्याय सत्ताईस। सुबह के पाँच बजे हैं। मैं बहुत थक गया हूँ, लेकिन मैंने अपना काम खत्म कर दिया है। लिखते लिखते मेरे हाथ में दर्द होने लगा है। कैसा अजीब सा अंत है मेरी इस स्क्रिप्ट का।
मैंने सोचा था कि एक दिन ये पोयरो की विफलता के इतिहास के तौर पर छपेगी, लेकिन पासे कितने अलग ढंग से पड़ते हैं। पूरा समय मुझे मुसीबत की आशंका सताती रही। ठीक उस समय से जब मैंने रॉल्फ पैटन और मिसेस फेरर्स को सिर जोड़े बातें करते देखा था, उस समय मुझे लगा कि वो उसे राज की कोई बात बता रही थी। वहाँ मैं गलत साबित हुआ, लेकिन उस रात एक्रॉयड के साथ स्टडी में जाने के बाद भी वो ख्याल मुझे कोचता रहा, जब तक कि उसने मुझे सच नहीं बता दिया। बेचारा एक्रॉयड, मुझे हमेशा ये खुशी रही कि मैंने उसे एक मौका दिया था। मैंने उसे वो चिट्ठी पढ़ने के लिए उकसाया था, इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। या मैं ईमानदारी से काम लूं। क्या मैंने अवचेतन में ये नहीं सोच लिया था कि उस जैसे जिद्दी आदमी के मामले में यही सबसे अच्छा तरीका था कि वो उसे ना पढ़े? उस रात उसकी घबराहट बड़ी ही दिलचस्प थी। वो जानता था कि खतरा करीब था, लेकिन उसे मुझ पर शक नहीं था। कटार तो बाद में सोचा गया हथियार था। मैं अपने साथ खुद अपना एक सुविधाजनक हथियार लाया था, लेकिन जब मैंने सिल्वर टेबल में उस कटार को रखा देखा तो मुझे लगा कि ऐसा हथियार इस्तेमाल करना कितना बेहतर होगा जो वापस मुझ तक खोजा ना जा सके। मुझे लगता है मैंने शुरू से ही उसकी हत्या करने के बारे में सोच लिया था। जैसे ही मुझे मिसेस फेरर्स की मौत का पता चला, मुझे यकीन हो गया था कि उसने मरने से पहले एक्रॉयड को सब बता दिया होगा। जब मैं उसे मिला और वो इतना उत्तेजित दिखाई दिया तो मैंने सोचा कि शायद उसे सच का पता चल गया था और वो खुद को उस पर विश्वास करने के लिए तैयार नहीं कर पा रहा था और मुझे उसकी सफाई देने या उससे इनकार करने के लिए एक मौका देना चाहता था। इसलिए मैं अपने घर गया और मैंने सारी सावधानियां बरती। अगर गड़बड़ किसी रॉल्फ से जुड़े मामले की होती तो कोई नुकसान नहीं हुआ होता। मैंने एक्रॉयड को नहीं मारा होता। जो डिक्टाफोन उसने मुझे दो दिन पहले ठीक करने के लिए दिया था, उसमें थोड़ी सी गड़बड़ी पैदा हो गई थी और मैंने उसे राजी कर लिया था कि उसे वापस भेजने की बजाय ठीक करने के लिए मुझे दे दे। मुझे जो करना था वो मैंने कर दिया था और उस शाम अपने बैग में रखकर उसे ले गया था। लेखक के तौर पर मैं अपने से काफी खुश हूँ। मेरी पांडुलिपि में लिखे इस वाक्य से ज्यादा सलीकेदार और भला क्या होगा। मुझे याद है मैंने लिखा था, चिट्ठियां नौ बजने में बीस मिनट पर लाई गई थीं। नौ बजने में दस मिनट बाकी थे जब मैंने उसे छोड़ा, अब भी अनपढ़े पत्र के साथ। दरवाजे के हत्थे पर हाथ रखे मैं पीछे को देखते और सोचते हुए हिचका कि कोई ऐसी बात तो नहीं रह गई थी जो मैंने अधूरी छोड़ दी थी। आप ही देखिए सब कुछ कितना सही है, लेकिन फर्ज कीजिए मैंने पहले वाक्य के बाद कुछ बिंदियां लगा दी होती, तब क्या कोई सोच पाता कि उन खाली छूटे दस मिनटों में क्या हुआ होगा। जब मैंने दरवाजे से मुड़कर कमरे में नजर डाली तो मैं काफी संतुष्ट था। मैंने कुछ भी अनकिया नहीं छोड़ा था।
डिक्टाफोन खिड़की के पास मेज पर रखा था, साढ़े नौ बजे चालू होने के लिए तैयार। उस छोटे से उपकरण का मशीनी हिसाब किताब बड़ा चतुराई भरा था, अलार्म घड़ी के सिद्धांत पर चलने वाला। हत्थे वाली कुर्सी को बाहर खींच दिया गया था ताकि वो छोटी मेज दरवाजे से दिखाई न दे। मुझे मानना पड़ेगा कि दरवाजे से बाहर निकलते ही पार्कर से टकराने पर मुझे काफी धक्का सा लगा था। मैंने उस तथ्य को अपने रिकॉर्ड में सच सच दर्ज किया है। फिर बाद में जब लाश का पता चला और मैंने पार्कर को पुलिस को फोन करने के लिए भेजा तो शब्दों का कितना समझदार प्रयोग किया मैंने। मैंने वो थोड़ा बहुत किया जो करना था। था भी कितना। डिक्टाफोन को अपने बैग में रखना और कुर्सी को पीछे खिसकाकर उसकी सही जगह पर पहुंचा देना। मैंने कभी कल्पना भी नहीं की थी कि पार्कर ने उस कुर्सी पर ध्यान भी दिया होगा। मेरे तर्क के अनुसार तो उसे लाश को देखकर इतना हक्का बक्का रह जाना चाहिए था कि वो बाकी किसी चीज को देख ना पाए, लेकिन मैंने ट्रेंड नौकरों की प्रवृत्ति को ध्यान में नहीं रखा था। काश मुझे पहले से पता चल जाता कि फ्लोरा ये कहने वाली थी कि उसने अपने अंकल को पौने दस बजे जिंदा देखा था। उसकी इस बात ने मुझे सबसे ज्यादा चकराया। दरअसल पूरे मामले के दौरान कई चीजें मुझे बुरी तरह चकराती रही हैं। लगता है सभी ने इस काम में हाथ बटाने की ठान रखी थी। कैरोलिन मेरा सबसे बड़ा डर रही है। मुझे लगा था कि वो भांप लेगी। अजीब बात है कि उसने उस दिन मेरे अंदर की कमजोर प्रकृति की बात की। खैर, उसे कभी सच्चाई नहीं पता चलेगी। जैसा कि पोयरो ने कहा, एक रास्ता इस सब से बाहर जाता है। मुझे उस पर भरोसा है। वो और इंस्पेक्टर रेगलान दोनों मिलकर इसे आपस में ही निपटा लेंगे। मैं नहीं चाहता कि कैरोलिन को ये बात कभी पता चले। वो मुझसे प्रेम करती है और इसके अलावा वो गर्वीली फितरत वाली भी है। मेरी मौत उसके लिए दुख का सबब होगी, लेकिन समय के साथ दुख हल्का हो जाता है। जब मैं लिखना खत्म कर लूँगा तब मैं इस पूरी पांडुलिपि को एक लिफाफे में रखकर ऊपर पोयरो का नाम लिख दूंगा। और फिर उसके बाद मैं क्या लूंगा? वेरोनिल। इससे एक किस्म का न्याय होगा। हालांकि मैं मिसेस फेरर्स की मौत की कोई जिम्मेदारी कबूल नहीं करता। वो उनके अपने कर्मों का सीधा परिणाम था। मेरे मन में उनके लिए कोई दया नहीं है। मेरे मन में अपने लिए भी कोई दया नहीं है। तो फिर वेरोनिल ही सही। लेकिन अब भी मैं यही मनाता हूं कि काश hercule पोयरो कभी अपने काम से रिटायर होकर लौकियां उगाने किंग्स एबट ना आया होता।